नो आप सबकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी और आप सब बहुत अच्छे से अपनी तैयारी कर रहे होगे for your NEET exam. But आपका अभी स्टेट ऑफ माइंड इस तरीके से काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड होगा। क्यों? सबसे पहली बात तो मैम बायो याद होती नहीं, और बायो बेचारी हमारी सबसे ज़्यादा फेवरेट सब्जेक्ट है। अगर यही नहीं याद होगी तो हम फिजिक्स और Chemistry का क्या करेंगे, जिसमें कि मिनिमम आपको फिजिक्स में 120 स्कोर चाहिए और Chemistry में 140 स्कोर मिनिमम आना ही आना चाहिए, तब आप कहीं जाकर अपने सिलेक्शन की उम्मीद रख सकते हैं। और लेट मी टेल यू, ये अचीव करना बहुत बड़ी बात नहीं है बेटा। ये अचीव करना ऐसा नहीं है कि आप बिल्कुल ही नहीं कर सकते। अभी भी आपके पास 4 महीने हैं जिसमें कि आप मैक्सिमम जो हमने स्ट्रैटेजी बताई है आपको, चाहे वो फिजिक्स की हो, Chemistry की हो, बायो की हो, जिसमें आप अगर इंपॉर्टेंट वाले को पहले कंप्लीट कर लो तो आप ये अश्योर्ड हो सकते हो कि आपका सिलेक्शन हो जाए। इंपॉर्टेंट वाले को पहले करो ताकि मार्क्स ज़्यादा आएँ। आपके इस फ्रस्ट्रेटेड स्टेट का रीज़न यही है कि जो भी क्वेश्चंस आप देखते हो आप उसको सॉल्व नहीं कर पाते हो, फिर आपको लगता है कि अरे यार ये वाला क्वेश्चन तो हमारे मॉड्यूल या गाइड में था ही नहीं। मैं बता दूं आपको, अब आपको बहुत ज़्यादा फोकस्ड होके सिर्फ और सिर्फ नीट पैटर्न के क्वेश्चंस और उन्हीं के बेस्ड लेक्चर्स पे फोकस होने की ज़रूरत है, वरना पढ़ चाहे कितना भी लो ऐसा ही फ्रस्ट्रेशन रहेगा कि हम इतना पढ़ रहे हैं, इतना पढ़ रहे हैं, फिर भी हमारे मॉक टेस्ट में मार्क्स नहीं आ रहे हैं। ठीक है, तो अभी हम लोग सबसे इंपॉर्टेंट Organic Chemistry में GOC पढ़ने जा रहे हैं अलग से। वैसे तो GOC को हमने हर टॉपिक के उसी में कवर कर रखा है। जैसे अगर मैंने हेलो एल्केन पढ़ाया है तो वहाँ पे आइसोमेरिज्म की जितनी रिक्वायरमेंट है या GOC की जितनी रिक्वायरमेंट है वो वहीं पे हमने कंप्लीट कर रखा है। ठीक है, बट फिर भी हम यहाँ पे आपको एक अलग से लेक्चर करवा देते हैं ताकि आपको ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में क्लियर हो जाएं। सबसे पहले तो कुछ बेसिक बेसिक चीज़ें ताकि जो 12th के बच्चे देख रहे हैं वो भी रिलेट कर पाएँ। बच्चे Organic Chemistry ना बेसिकली क्या होता है, कार्बन और हाइड्रोजन की वजह से जितने भी मॉलिक्यूल्स बनते हैं उनकी प्रॉपर्टीज़ को पढ़ना, दैट इज Organic Chemistry. ठीक है, अब कैटेनेशन एंड आइसोमेरिज्म की वजह से इतने ज़्यादा ऑर्गेनिक कंपाउंड्स पॉसिबल हैं। What do you mean by catenation and isomerism? Isomerism का तो हमें मतलब पता है, जब दो कंपाउंड्स का फॉर्मूला सेम हो लेकिन उनकी प्रॉपर्टीज़ डिफरेंट हो, उसी को कहते हैं आइसोमेरिज्म। ठीक, कैटेनेशन का मतलब होता है कि जब बहुत सारे कार्बन एक दूसरे के साथ कंबाइन करके स्ट्रॉन्ग कोवलेंट बॉन्ड बनाकर बड़े-बड़े मॉलिक्यूल्स या अपने ओरिएंटेशन को चेंज करके डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूल्स बना सकते हैं, that is known as catenation. ठीक है, अब आते हैं क्लासिफिकेशन पे। ये दोनों मेन रीजंस हैं कि क्यों आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड्स इतने ज़्यादा पॉसिबल हैं, इतने ज़्यादा वैरायटी में पॉसिबल हैं। Now let's talk about the classification. अगर आप क्लासिफिकेशन की बात करो बेटा, तो ऑर्गेनिक कंपाउंड या हाइड्रोकार्बन्स को हमने दो तरीके से क्लासीफाई कर रखा है। सबसे पहले तो अगर वो ओपन चेन यानी स्ट्रेट लाइन है या एसाइक्लिक, कोई साइकिल नहीं है, स्ट्रेट चेन में है, तो हम उसको बोलते हैं एसाइक्लिक, ओपन चेन या एलिफैटिक ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। अगर कोई भी चीज़ आपके क्लोज्ड रिंग के फॉर्म में आ जाती है, है ना, या साइक्लिक फॉर्म में आ जाती है, अब ऐसा सर्कल तो होगा नहीं, पेंटागन हो सकता है, ठीक है, तो अगर कोई चीज़ साइक्लिक फॉर्म में आ जाती है तो हम उसको बोलते हैं साइक्लिक क्लोज चेन। ठीक है, इस लेक्चर के एंड में मैं आपको कुछ पीवाईक्यूज भी करवाऊंगी जो नीट में पूछे गए हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंटली आपके एग्जाम्स में आते हैं, और उनके ट्रिक्स भी समझाऊंगी कि किस तरीके से ऑर्गेनिक के क्वेश्चंस में ट्रिक लगाते हैं और जल्दी आंसर निकालते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे बात करते हैं एसाइक्लिक या एलोफैटिक, एलिफैटिक कार्बन कंपाउंड्स की। एसाइक्लिक में क्या होता है बच्चे, एसाइक्लिक जो है या एलिफैटिक जो है, इसमें फर्दर दो क्लासिफिकेशन है। या तो सेचुरेटेड हो सकता है, सेचुरेटेड का मतलब सब में सिर्फ सिंगल बॉन्ड होगा, डबल बॉन्ड एक भी नहीं होगा, ठीक। या तो अनसेचुरेटेड हो सकता है, अनसेचुरेटेड में आपका एक डबल बॉन्ड वाला आ जाता है, एक ट्रिपल बॉन्ड वाला आ जाता है। अब आपको याद क्या रखना है, कभी भी जब पहला सिंगल बॉन्ड होता है ना, वो हमेशा सेचुरेटेड होता है, इसीलिए हम लोग इसको सिग्मा बॉन्ड कहते हैं। और कभी भी जब दो बॉन्ड आ जाते हैं या तीन बॉन्ड आ जाते हैं तो इसको हम लोग पाई बॉन्ड कहते हैं। जो सिंगल के ऊपर डबल वाले चढ़ रहे हैं that is pi bond. Pi bond unstable होते हैं, बड़े आसानी से क्या होते हैं, ब्रेक हो सकते हैं, इसलिए हम इसको बोलते हैं अनसेचुरेटेड, कि अभी इसमें सेचुरेशन आई नहीं है कंपाउंड में, आप इसमें कुछ भी ऐड करवा सकते हो। ठीक है, फिर आते हैं साइक्लिक या क्लोज रिंग के क्लासिफिकेशन पे। साइक्लिक या क्लोज रिंग के क्लासिफिकेशन में पहला होता है हेट्रोसाइक्लिक। हेट्रोसाइक्लिक का मतलब एक तरफ मान लो पांच कार्बन की रिंग है, दूसरी तरफ नाइट्रोजन की रिंग लगी हुई है, ठीक है। ऐसे भी कंपाउंड्स आपको देखने को मिलेंगे। अगर आपने बायोमोलिक्यूल्स में डीएनए पढ़ा होगा तो किस तरीके से नाइट्रोजनस बेसेस कार्बन के साथ एक्ट करते हैं, उस पर शुगर चिपकता है, तो सबकी अपनी अपनी रिंग होती है, दैट इज हेट्रोसाइक्लिक। होमोसाइक्लिक का मतलब होता है जो सिर्फ कार्बन या हाइड्रोजन या पर्टिकुलर एक ही बेस यानी कार्बन कार्बोनिक बेस मान के उस पर साइक्लिक रिंग बनाई गई हो। अब इसमें एलिसाइक्लिक क्या होता है, एलिसाइक्लिक का मतलब होता है कई बार, या एरोमेटिक का मतलब क्या होता है, यहाँ पे देखो बच्चे, एसाइक्लिक या एलिफैटिक अलग चीज़ है, एलिसाइक्लिक का मतलब होता है जबकि यहाँ पर एरोमेटिक का मतलब है जहाँ पे एरोमेटिसिटी आ गई है। एरोमेटिसिटी का क्या मतलब होता है, एरोमेटिसिटी का मतलब होता है आप हाइड्रोकार्बन्स में पढ़ेंगे कि जहाँ पे, जहाँ कहीं पे भी डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड का ऐसा कॉन्जुगेशन पॉसिबल हो ताकि अगल बगल वाले स्ट्रक्चर्स या तो रेजोनेटिंग होने लगे या इलेक्ट्रॉन की कमी किसी को ना हो, that is known as aromatic compounds. ठीक है, इसके बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में भी बात करेंगे। अभी बात करते हैं एलिसाइक्लिक के बारे में। तो एलिसाइक्लिक क्या है बच्चे, एक तो अनसेचुरेटेड हो सकता है, फिर से वही बात कि कोई डबल बॉन्ड होगा इसमें, इस वजह से ये अनसेचुरेटेड है, या सेचुरेटेड हो सकता है। तो सेचुरेटेड में हमेशा आपके एल्केन्स आते हैं, ये एलिसाइक्लिक है, इसका मतलब इसमें साइक्लिक रिंग है एक, तो हम इसको बोल देंगे साइक्लो एल्केन। अनसेचुरेटेड वाले में क्या है, एल्कीन है, एल्काइन है, लेकिन ये साइक्लिक है तो इसलिए हम इसके आगे साइक्लिक लगा देंगे क्योंकि वो कहीं ना कहीं क्लोज चेन के फॉर्म में होगा ना। ठीक है, एरोमेटिक में आते हैं तुम्हारे दो तरीके की, या तो कोई बेंजीन बेस के साथ होगा या बिना बेंजीन बेस के भी चीज़ें एरोमेटिक हो सकती हैं। That is also a very important point that you need to know. ठीक है, अब आपको इतनी चीज़ें क्लियर हो गई, फाइन। अब इसके आगे हम लोग बढ़ते हैं कि होमोलॉगस सीरीज़ क्या होता है बेसिकली। तो बच्चे होमोलॉगस सीरीज़ का मतलब होता है कि एक ऐसी फैमिली जहाँ पे स्ट्रक्चर सबका सिमिलर ऑर्गेनिक कंपाउंड का और सारे मेंबर्स के पास सेम फंक्शनल ग्रुप हो। ये मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि ये एआर में एक बार पूछ लिया गया था 2018 के एम्स में कि what do you mean by homologous series. ठीक है, तो होमोलॉगस सीरीज़ का ये मतलब होता है कि एक ऐसी फैमिली जिनके स्ट्रक्चर सिमिलर हों ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के और सारे मेंबर्स सिर्फ फंक्शनल ग्रुप भी सिमिलर हो, सिर्फ क्या है, जैसे ये मान लो ये मी-, ये मिथेनॉल है, ठीक है, ये इथेनॉल है, ठीक है, ये मिथेनॉल है, ये इथेनॉल है, C H three C H two O H, ये इथेनॉल है, ये मिथेनॉल है। अगर आप देखें तो दोनों के दोनों सेम फंक्शनल ग्रुप यानी अल्कोहल को बिलोंग कर रहे हैं, दोनों सेम कार्बन और हाइड्रोजन से बने हुए हैं, बट सिर्फ एक सी एच टू इसमें ऐड हो गया, इसलिए दूसरा कंपाउंड बन गया। तो इसी को हम कहते हैं होमोलॉगस सीरीज। ये मतलब एक ही फंक्शनल ग्रुप है लेकिन वो आगे अपने मेंबर्स से सिर्फ एक सी एच टू ग्रुप से डिफर करते हैं, ठीक है। ये ए आर में पूछा गया है इसलिए मैंने यहाँ पे आपको समझा दिया। अब आते हैं नीचे की I U P S C nomenclature. बेटा देखो, पढ़ा तो मैं तुमको I U P S C nomenclature दे रही हूँ, बट मैं बताऊँ कि इस पर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन ऐसा नहीं होता कि आपको हर साल एक क्वेश्चन फिक्स्ड मिलेगा, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। दो तीन साल में कभी एक आध बार एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है। और जो क्वेश्चन पूछा, क्योंकि ये ईजी टॉपिक है, आप लोग क्लास इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ के आते हो तो उनको भी पता है कि अगर वो ईजी क्वेश्चन देंगे तो मैक्सिमम बच्चे निकाल लेंगे, इसलिए वो I U P S C nomenclature के बहुत क्वेश्चन नहीं देते, वो जो भी एक आध उन्होंने दिए हैं मैं आपको वो बता दूंगी। एम्स में एक बार पूछा गया था, सिंपल सा ये कि I U P S C nomenclature का मतलब कितने कंपोनेंट्स होते हैं, तो आपको याद रखना है पांच कंपोनेंट्स होते हैं। सबसे पहले तो कार्बन की कितनी, कितने कार्बन की रिंग है जिसको हम लोग रूट एटम बोलते हैं, मतलब किसी रिंग में अगर पांच कार्बन है तो पेंट है ना, किसी में चार कार्बन है तो ब्यूट, तो ये वाला हो गया रूट, ठीक है, वर्ड रूट। उसके बाद बहुत सारे इसमें कंपाउंड्स भी लग सकते हैं। अब कंपाउंड हो सकता है कभी-कभी प्रीफिक्स के फॉर्म में लगे फंक्शनल ग्रुप, या कभी-कभी सफिक्स के फॉर्म में लगे, इसलिए बहुत मल्टीपल फंक्शनल ग्रुप्स भी तो लग सकते हैं। एक ही, एक ही, एक ही चेन पे एक तरफ अल्कोहल लग जा रहा है, दूसरी तरफ ब्रोमीन लग जा रहा है, तीसरी तरफ मान लो कार्बोक्सिलिक एसिड लग जा रहा है। तो वही वो कह रहे हैं कि कुछ इनके प्रीफिक्स में आएगा, कुछ ग्रुप्स इनके सफिक्स में आएंगे। तो प्राइमरी कौन है, सेकेंडरी वो होता है बेटा, प्राइमरी वो होता है जिसकी चेन हो। For an example C H three C H C L C O O H, तो फंक्शनल ग्रुप कौन सा है, कार्बोक्सिलिक एसिड। तो ओइक, ओइक एसिड लगा दोगे एंड में I U P S C के नॉमेनक्लेचर में, क्योंकि हम सबको पता है कि कार्बोक्सिलिक एसिड हमेशा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ग्रुप होता है, तो इसका नाम हमेशा किस में जुड़ जाएगा, हमेशा इसका नाम रूट के साथ जुड़ जाएगा। उसके बाद क्लोराइड क्या हो गया तुम्हारा, सेकेंडरी फंक्शनल ग्रुप, तो तुम्हारा इसका नाम क्या हो जाएगा, क्लोरो, तो ये आ गया आपके प्रीफिक्स में, ठीक है। प्रीफिक्स का मतलब होता है, अब यहाँ पे मैंने आपको प्रेफरेंस बता रखा है कि अगर ये वाले फंक्शनल ग्रुप रखेंगे तो ये सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट है, नाम हमेशा इनके हिसाब से होगा, ठीक। तो I hope आपको ये चीज़ें समझ में आ गई। प्राइमरी वो होता है जो कि आपका फंक्शनल ग्रुप पूरे पूरे केमिकल रिएक्शंस को इनके गवर्न करे। अगर कहीं भी सी ओ एच लग जाए और यहीं पे सी के साथ यहाँ पे ओ एच लग जाए, कौन सा इसका फंक्शनल ग्रुप होगा, डेफिनेटली कार्बोक्सिलिक एसिड होगा। क्यों? क्योंकि कार्बोक्सिलिक एसिड ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है एज कंपेयर टू अल्कोहल। ये वाली अगर आपको सीरीज़ याद है तो आप आई यू पी एस सी के किसी क्वेश्चन में या किसी ग्रुप को प्रेफरेंस अलॉट करने में मुश्किल में नहीं पड़ोगे, ठीक है। क्या है प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप्स और उनकी सीरीज़, कि मतलब सबसे इंपॉर्टेंट कौन है, फिर उसके बाद कौन आता है। मतलब अगर एक ही कार्बन चेन में दो तीन फंक्शनल ग्रुप लग जाएं तो जो सबसे इंपॉर्टेंट होगा नाम हमेशा उसके हिसाब से जाता है, ठीक है।
ठीक है, अब इसके बाद बात करते हैं। सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट आपका फंक्शनल ग्रुप है that is C O O H यानी कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप। अगर ये कहीं सी ओ एच दिखा, दिख गया आपको, उसको आपको कार्बोक्सिलिक एसिड वाला नामकरण ही करना है, यानी ओइक एसिड ही एंड में चिपकाना है, कुछ और नाम देने की गलती मत करना, ठीक है। इसके बाद आ गया सल्फोनिक एसिड वाला, ये वाला फंक्शनल ग्रुप, ये आपके Organic Chemistry में बहुत देखने को नहीं मिलेगा, बहुत कम जगह देखने को मिलेगा, और स्पेसिफिकली आपको देखने को मिलेगा जब आप कार्बोक्सिलिक एसिड वाला चैप्टर में रिएक्शंस देखेंगे, आपको वहाँ ये देखने को मिलेगा। This is your, this is your esters. तो ईस्टर्स क्या है? बेसिकली कार्बोक्सिलिक एसिड का ही एक डेरिवेटिव है। जब कार्बोक्सिलिक एसिड को अल्कोहल के साथ मिलाते हैं तो बनते हैं ईस्टर्स। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट कार्बोक्सिलिक एसिड, फिर उसी के डेरिवेटिव्स इंपॉर्टेंट होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट इसका डेरिवेटिव क्या है? ईस्टर है इसका डेरिवेटिव। फिर थर्ड नंबर पे हम किसको प्रेफरेंस देंगे? ये आपका आ गया एसिड हैलाइड। एसिड हैलाइड क्यों? क्योंकि बच्चे देखो ये सी ओ ओ एच में अगर आप एच सी एल मिला दोगे ना तो यही बनेगा एसिड हैलाइड। अगर आपको याद हो तो ये वाले क्वेश्चंस हमने हेलो एल्केन में भी करवाए हैं, साथ में कार्बोक्सिलिक एसिड वाले में भी करवाए हैं, आप जाकर वहाँ पे एक बार देख सकते हो, ठीक है। ये क्या है? एसिड अमाइड। जब भी आप एसिड में कभी अमोनिया मिला देंगे, एसिड के किसी भी कंपाउंड में अगर आप अमोनिया मिला दोगे तो that will be C O N H two, तो ये बन गया आपका एसिड अमाइड। तो सबसे इंपॉर्टेंट तो एसिड है, उसके बाद इसके कितने भी डेरिवेटिव्स तुम बना लोगे ना वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर आपका साइनाइड ग्रुप, उसके बाद ये आपका आता है एल्डिहाइड, ठीक है, और उसके बाद आपका क्या आता है? कीटोन। यहाँ पे आपको एक चीज़ समझ में आ रही होगी जो मैंने लेक्चर्स में भी बताई है कि हमेशा एल्डिहाइड अगर ग्रुप लगा है एक ही कार्बन पे और एक ही कार्बन पे अगर कीटोन ग्रुप लगा है तो हमेशा सुपीरियर कौन होगा? एल्डिहाइड सुपीरियर होगा मोर देन कीटोन, क्योंकि रिएक्शन ज़्यादा एल्डिहाइड शो करता है ना कि कीटोन। अब ये चीज़ मैंने अपने लेक्चर में वहाँ पे बहुत डिटेल में आपको समझा रखी है कि एल्डिहाइड क्यों ज़्यादा रिएक्शन शो करता है, कीटोन उसके कंपैरिजन में क्यों कम होता है। दो बॉन्ड्स का बेटा मतलब है कि यहाँ पे कोई कार्बन चेन है, यहाँ पे कोई कार्बन चेन है, ठीक है। Aldehyde is superior than ketone. फिर आता है आपका अल्कोहल, उसके बाद आते हैं आपके अमीन्स। मतलब अगर किसी कंपाउंड में सपोज करो C H three C H N H two O H लगा है या सी एच ओ एच लगा हुआ है, सी एच टू ओ एच लगा हुआ है, तो ये आपका अल्कोहल है जिसके कि सेकंड पोजीशन पे आपका अमीन ग्रुप लगा है। आप ये नहीं बोलोगे कि ये अमीन है जिसमें अल्कोहल लगा है, हाँ अल्कोहल ज़्यादा सुपीरियर है, इसका मतलब ये पूरा कंपाउंड अल्कोहलिक है जिसमें कि सेकंड पोजीशन पे अमीन ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है। नामकरण से ये पता चलता है। और इसीलिए कह रही हूँ कि ये प्रेफरेंस ऑर्डर बेटा मैंने ट्रिक के फॉर्म में आपको बना के दे दी है, आपको याद रहनी ही रहनी चाहिए क्योंकि यही आपको मदद करेगी हर कुछ करने में। फिर आपके एल्कीन ज़्यादा सुपीरियर होता है एज कंपेयर टू एल्काइंस, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। ओके फाइन। अब ये बेसिक बेसिक चीज़ें तो आपको पता ही होंगी कि अगर चार कार्बन है तो ब्यूट बोलेंगे, पांच कार्बन है तो पेंट बोलेंगे, ये सारी चीज़ें पता है, ठीक है। इस पर बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। अगर मान लो चार कार्बन है या पांच कार्बन है, पहले पोजीशन पे डबल बॉन्ड है, तीसरे पोजीशन पे ट्रिपल बॉन्ड है, तो तुम क्या नाम दोगे? नाम ये दोगे बेसिकली ये पेंट थ्री आइन है। क्या है ये? थ्री आइन पेंटीन। क्या है ये? पेंटीन। पेंटीन इसलिए क्योंकि जहाँ पे डबल बॉन्ड है वो ज़्यादा सुपीरियर हो गया, तो नेमिंग यहाँ से होगी वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। तो इसलिए आपको ये चीज़ें ध्यान में रखनी है। अब बाकी आप चाहो तो इसके क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लेना, पच्चीस तीस क्वेश्चन कर लोगे, आपको आइडिया लग जाएगा नीट के पी वाई क्यू का। और कुछ क्वेश्चंस मैं यहाँ पे करवा भी दे रही हूँ, इससे ज़्यादा आई यू पी एस सी पे आपको फोकस नहीं करना है क्योंकि ये ईजी कंसेप्ट है तो बच्चों को मज़ा आता है करने में और वो इसी में टाइम वेस्ट करते रहते हैं, ठीक है। अब आते हैं आइसोमेरिज्म पे। आइसोमेरिज्म में क्या होता है बेटा? आइसोमेरिज्म एक ऐसा फेनोमेना है जहाँ पे एक ही फॉर्मूले के दो से ज़्यादा कंपाउंड है। फॉर्मूला दोनों का सेम है या जितने कंपाउंड है सबका सेम है, लेकिन प्रॉपर्टीज़ डिफरेंट है, प्रॉपर्टीज़ बिल्कुल डिफरेंट है। ये ना मैं जब प्रिपरेशन करती थी तो हमने एक बार ये किसी बुक से आ, कहते हैं फ़ोटो खींच के रख ली थी और पीडीएफ बना के अभी तक मेरे गूगल ड्राइव पे पड़ी हुई है। वही सेम फोटोग्राफ मैं आपको दिखा रही हूँ और आप देख सकते हो कि ये वो मार्क है जब मैं प्रिपरेशन करती थी तो ऐसे ही मार्क करके पढ़ती थी। इतने से एक छोटे से पन्ने में आपका पूरा आइसोमेरिज्म समेट गया, ठीक है। इससे ज़्यादा आपको आइसोमेरिज्म नहीं पढ़ना। I know coaching में पढ़ाते हैं एक एक महीना, दो दो महीना और उस पर टफ टफ लेवल के क्वेश्चन करवाते हैं, बट एग्जाम में आता नहीं है। तो मैं आपसे एक सवाल पूछूं, आपने वो पढ़ा किस लिए है? तुम्हें कोचिंग ज्वाइन करनी है, दूसरे बच्चों को पढ़ाना है? नहीं, आपने बस इसलिए पढ़ा है क्योंकि आपको आ रही थी मज़ा और टीचर्स को भी आती है मज़ा उस पढ़ाने में, तो आप लोग उसमें टाइम वेस्ट करते रहते हो दो दो महीना, नीट में आना नहीं है। और बच्चे कुछ भी अगर नीट में नहीं आएगा ना, तुम कितना भी पढ़ लो वेस्ट है, पूरी मेहनत वेस्ट है, क्वेश्चन नहीं लगा पाओगे, कोई मानेगा ही नहीं तुमने पढ़ा है। तो आइसोमेरिज्म आपको इतनी ही आनी चाहिए और ऑप्टिकल जितनी आनी चाहिए वो मैंने आपको हेलो एल्केन के पार्ट टू में करा रखा है, इससे ज़्यादा आपको आने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब आते हैं आइसोमेरिज्म में फॉर्मूला बिल्कुल सेम रहेगा, किसी भी कंपाउंड के फॉर्मूला बिल्कुल सेम रहते हैं एंड साथ में इनकी प्रॉपर्टीज़ जो रहती हैं वो डिफरेंट रहती हैं। अब प्रॉपर्टीज़ क्यों डिफरेंट रहती हैं ये हम लोग यहाँ समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म एक होता है, एक होता है स्टीरियो आइसोमेरिज्म। स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म क्या होता है? जहाँ पे फॉर्मूला सेम हो लेकिन स्ट्रक्चर डिफरेंट डिफरेंट है। स्ट्रक्चर डिफरेंट डिफरेंट है तो डेफिनेट सी बात है कि आपका प्रॉपर्टीज डिफरेंट डिफरेंट होंगी ही। भाई अगर सबका स्ट्रक्चर सेम है तो किसी में एस एन वन होगा, किसी में एस एन टू मैकेनिज्म होगा, तो प्रॉपर्टीज डिफरेंट हो जाती हैं। स्टीरियो आइसोमेरिज्म का क्या मतलब है? स्टीरियो आइसोमेरिज्म का मतलब होता है कि सेम केमिकल फॉर्मूला है, स्ट्रक्चर भी सेम है, लेकिन अरेंजमेंट उनका अलग अलग है। मतलब जो थ्री डी अरेंजमेंट होता है ना, जैसे अभी हम लोग ये पेपर पे बना रहे हैं, ये पेपर पे बना रहे हैं, तो ये तो हम टू डी बना रहे हैं भाई, इसकी सिर्फ लेंथ है, ब्रेथ है, लेकिन इसकी एक हाइट भी होगी ना, थ्री डी स्ट्रक्चर में मॉलिक्यूल्स की एक हाइट होती है, तो इसकी वजह से अगर प्रॉपर्टीज़ में डिफरेंट डिफरेंस आता है तो that is known as stereo isomerism, ठीक है। अब सबसे पहले आपके लेवल पे ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चरल है और ऑप्टिकल वाला है इसमें, क्योंकि हेलो एल्केन्स में ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म पूछा जाता है। ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म से रिलेटेड जितने भी टर्म्स हैं बच्चे वहाँ पे एक्सप्लेन्ड हैं, आप जाके एक बार देख लेना, तब आपको समझ में आएगा, ठीक है। और उतना ही है जितना एनसीईआरटी में है और जितना आपके एग्जाम्स में पूछा जाता है।
अब आते हैं सेम केमिकल, सेम फॉर्मूला है लेकिन स्ट्रक्चर्स डिफरेंट डिफरेंट हैं स्ट्रक्चर की वजह से। सबसे पहले चेन और न्यूक्लियर आइसोमेरिज्म। चेन और न्यूक्लियर आइसोमेरिज्म का क्या मतलब है? जैसे मान लो हम कह रहे हैं कि सी फाइव एक कंपाउंड है जिसमें कि पाँच कार्बन है, एक ओ एच ग्रुप है, तो ये तो सीधे से ऐसे भी हो सकता है, स्ट्रेट चेन में भी हो सकता है, पाँच कार्बन और लास्ट में ओ एच ग्रुप लगा हुआ है, हाइड्रोजन बैलेंस कर लेंगे हर तरफ, ठीक। या ये ऐसे भी हो सकता है कि एक कार्बन फिर ये चार कार्बन ये हो गए, यहाँ पे एक कार्बन, यहाँ पे एक कार्बन, यहाँ पे एक कार्बन, पाँच कार्बन यहाँ पे भी हैं, पाँच कार्बन यहाँ पे भी हैं। लेकिन मुझे बताओ क्या दोनों का स्ट्रक्चर सेम है? नहीं, इसकी स्ट्रेट चेन है और ये डिवाइडेड चेन है, ठीक है। तो ऐसे न्यूक्लियर या चेन की वजह से अगर कोई आइसोमेरिज्म आती है तो उसको हम लोग बोलते हैं कि कार्बन स्केलेटन ही अलग अलग है। स्केलेटन अलग है तो डेफिनेट सी बात है प्रॉपर्टीज़ भी अलग अलग होगा, क्योंकि जितनी आसानी से ये स्ट्रेट चेन वाला कार्बन रिएक्ट करेगा आपका, उतनी आसानी से ये टर्शरी कार्बन नहीं रिएक्ट करेगा, ठीक है। ये वाला कार्बन उतना रिएक्टिविटी नहीं दिखाएगा क्योंकि इधर भीड़ भाड़ है, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं चेन और न्यूक्लियर आइसोमेरिज्म। फिर आते हैं पोजिशन आइसोमेरिज्म पे। पोजिशन आइसोमेरिज्म में क्या होता है, अगर मैं आपको समझाऊं, एक पन्ना लेके आपको नया समझाती हूँ कि व्हाट इट डज मीन, ठीक है। जैसे देखो हम कह रहे हैं कि पाँच कार्बन पे एक अल्कोहलिक ग्रुप लगा हुआ है, तो चेन या पोजीशन, चेन या न्यूक्लियर आइसोमेरिज्म का क्या मतलब है? एक तो ये स्ट्रेट चेन हो सकती है, तीन चार चार पाँच, ठीक है, पाँच है और लास्ट में यहाँ पे ओ एच ग्रुप लगा है। या एक ये भी तो पॉसिबिलिटी है ना, यहाँ पे भी आप काउंट कर लो पाँच ही कार्बन निकलेंगे, वन टू थ्री फोर फाइव, दोनों में पाँच कार्बन है, लेकिन एक स्ट्रेट चेन है और एक आपका डिवाइडेड चेन है। तो जब दोनों की चेन ही अलग अलग है तो रिएक्शन अलग अलग हो जाएगा, क्योंकि दूसरे वाले में भीड़ भाड़ ज़्यादा है, पहले वाले में कम है। फिर आते हैं पोजीशन आइसोमेरिज्म पे। पोजीशन आइसोमेरिज्म पे क्या है आपको इसमें समझाते हैं। मान लो पाँच कार्बन है या चार कार्बन है, ठीक है, या पाँच कार्बन है, चलो मैं कह रही हूँ कि टू ऑल, टू ऑल का मतलब हुआ कि अल्कोहल दूसरे ग्रुप पे लगा है। मैं कह रही हूँ थ्री ऑल, तो थ्री ऑल का मतलब है कार्बन तीसरे कार्बन पे लगा हुआ है, सी ओ एच है मान लो यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, पोजिशनल आइसोमेरिज्म है। क्यों? क्योंकि ग्रुप तो सेम ही है अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक एसिड, लेकिन एक बार लगा है आपके सेकंड कार्बन पे, दूसरी बार लगा है आपके थर्ड कार्बन पे, ठीक है। तो इस वजह से ये दोनों डिफरेंट हैं। तो आपको ये भी समझ में आ गया कि पोजिशनल आइसोमर क्या होता है, कि मतलब फंक्शनल ग्रुप सेम है बट पोजीशन उनकी डिफरेंट डिफरेंट है, ठीक है। अब इसके बाद क्या है, तीसरा क्या है, पोजिशनल हो गया। फंक्शनल आइसोमेरिज्म क्या होता है भाई, फंक्शन ग्रुप ही डिफरेंट डिफरेंट है। फंक्शनल आइसोमेरिज्म में मैंने सबसे बेस्ट एग्जांपल आपको बताया था aldehyde and ketone. Aldehyde and ketone क्यों, ये देखिए ज़रा, मान लीजिए कि चार कार्बन का एल्डिहाइड है, ठीक है, तो ये सी एच टू, ये सी एच टू और ये सी एच थ्री, तो ये आपका एक एल्डिहाइड हो गया। कीटोन कैसे बनेगा, C H three C H two C H three, ये हो गया। अब ज़रा काउंट करो, दोनों का फॉर्मूला सेम आ रहा है कि नहीं? चार कार्बन है, चार कार्बन है मैम, ठीक है। हाइड्रोजन कितने? तीन दो पाँच, पाँच दो सात, सात एक आठ, आठ हाइड्रोजन है, चार कार्ब-, कार्बन है। यहाँ देखो चार कार्बन, यहाँ भी हाइड्रोजन, तीन दो पाँच, पाँच तीन आठ, तो यहाँ पे भी वही हो गया, चार कार्बन, आठ हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन। हर जगह दोनों में यही है, लेकिन ये फंक्शनल ग्रुप ही डिफरेंट है भैया। ये एल्डिहाइडिक ग्रुप है और ये आपका क्या है, कीटोनिक ग्रुप है। तो बहुत डेफिनेट सी बात है कि दोनों की प्रॉपर्टीज डिफरेंट हो जाती हैं। एल्डिहाइड ज़्यादा रिएक्ट करता है, कीटोन कम रिएक्ट करता है। इसी को बोलते हैं आपका फंक्शनल आइसोमर्स, कि भैया फंक्शनल ग्रुप ही डिफरेंट डिफरेंट है, आपको बस फॉर्मूला सेम दिख रहा है, जब आप उसको खोल के बनाएंगे, उनके ग्रुप्स को लगाएंगे तो दोनों डिफरेंट हैं, ठीक है। That is also very very important. फिर एक नया सा टर्म आता है आपके लिए, मेटामेरिज्म। मेटामेरिज्म क्या होता है बच्चे? मेटामेरिज्म कुछ नहीं होता। जैसे फॉर एन एग्जाम्पल सपोज करो मैं यहाँ पे ईथर बनाती हूँ, सपोज करो मैं यहाँ पे ईथर बनाती हूँ, C H three O C H two C H three, ठीक है, तीन कार्बन का ये मैंने बना दिया। या मान लो यहाँ पे मैंने एक और कार्बन लगा दिया सी एच टू, ठीक। इसी को मतलब यहाँ पे चार कार्बन है, वन टू थ्री फोर, और ये हमारा क्या बना है, ईथर बना है, क्योंकि हमें पता है सी ओ सी क्या होता है, ईथर होता है। आर ओ आर या सी ओ सी क्या होता है, ईथर होता है, ठीक। अब हमने दूसरा का दूसरा कंपाउंड क्या बना सकते हैं, C H three O C H two C H two C H three. ज़रा मुझे डिफरेंस देख के बताना क्या है। मैम ये तो कोई डिफरेंस नहीं है, आपने एक जगह का ऑक्सीजन को बीच में लगाया, इधर दो कार्बन के और इधर दो कार्बन के, और एक जगह आपने उसी ग्रुप में एक कार्बन इधर रख दिया, तीन कार्बन इधर रख दिए। एग्जैक्टली, तो मैंने इस फंक्शनल ग्रुप के अक्रॉस में सिर्फ एक कार्बन की चेन इधर उधर की है, that is known as metamerism. क्या कहते हैं इसको? मेटामेरिज्म। मेटामेरिज्म का मतलब होता है कि फंक्शनल ग्रुप एक ही है, लेकिन मैंने फंक्शनल ग्रुप के आसपास सिर्फ एक कार्बन की चेन की पोजीशन डिफरेंट कर दी है, ठीक। अब आते हैं चौथे टॉटोमेरिज्म पे। टॉटोमेरिज्म आपका एल्डिहाइड कीटोन्स में देखने को मिलता है। सबसे पहला पॉइंट आपको ये याद रखना है। उसके बाद क्या है, ये अराइज करता है due to migration of hydrogen atom for from one polyvalent atom to another within the same molecule of rearrangement and linkage. Tautomerism क्या होता है, देखो फिर से एक बार पढ़ लो। Arises due to migration of hydrogen atom from one polyvalent atom to the other within the same molecule with necessary rearrangement of linkages. ठीक है, now let's understand the term.
तो बच्चे चलो यहाँ से समझना स्टार्ट करते हैं, that is what is tautomerism, है ना। टॉटोमेरिज्म किसको बोलते हैं? टॉटोमेरिज्म में जैसे हम लोगों ने वो डेफिनेशन पढ़ी, बट हमें डेफिनेशन फिर से एक बार करके आपको दिखानी है, समझानी है। देखो बेटा, ये मान लो एक आपका क्या है, कीटोनिक ग्रुप है, ये आपका कीटोनिक ग्रुप है, ठीक है। अब हो क्या रहा है यहाँ पे, सपोज करो इसको हमने किसी नॉन पोलर सॉल्वेंट में डाल दिया, ठीक है, नॉन पोलर सॉल्वेंट में या पोलर सॉल्वेंट में डाला, तो डेफिनेट सी बात है कि ये जो डबल बॉन्ड है ये टूटने की कैपेसिटी रखता है, एक तरफ पॉजिटिव जा सकता है, एक तरफ नेगेटिव। ये डबल बॉन्ड जब टूटेगा तो ऑक्सीजन पे हमेशा नेगेटिव आएगा, ठीक है। जब इस वाले कार्बन पे पॉजिटिव आएगा तो ये बगल वाले कार्बन से हेल्प मांगेगा। ये मान लो मैंने आर को कार्बन कर दिया, ये बगल वाले कार्बन से हेल्प मांगेगा जिसके पास ऑलरेडी क्या है, जिसके पास ऑलरेडी आपका तीन एच अटैच्ड है, तो ये अपने अल्फा कार्बन से हेल्प मांगेगा। तो होगा क्या कि ये जो कार्बन है या जहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आया है, ये पॉजिटिव चार्ज ही रहेगा, नीचे वाले कार्बन पे क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज। क्यों? क्योंकि ऊपर वाला जो ऑक्सीजन नेगेटिव चार्ज है इसने इसका हाइड्रोजन छीन लिया है और अब इसके पास दो ही हाइड्रोजन बचे हैं, तो ये नेगेटिव ये पॉजिटिव मिलके यहाँ पे डबल बॉन्ड बना देंगे। पॉजिटिव नेगेटिव से ही तो बॉन्ड बनता है ना, कि एक तरफ पॉजिटिव एक तरफ नेगेटिव, ये मिलके यहाँ पे डबल बॉन्ड बना देंगे। तो अब ज़रा ये देखो, ये स्ट्रक्चर क्या हुआ आपका फाइनली, ये आपका हो गया इट्स लाइक दिस, जिसको हमने इसमें कन्वर्ट कर दिया। Just a second, this one. तो ये क्या हुआ, ये बेसिकली कीटोन था जिसको हमने फाइनली एक हाइड्रोजन बगल वाले कार्बन से शिफ्ट करा के क्या बना दिया, इनॉल। तो ये टॉटोमेरिज्म बेसिकली ऐसे कंपाउंड्स में पॉसिबल होता है जहाँ पे किसी भी फंक्शनल ग्रुप के अगेंस्ट, किसी भी फंक्शनल ग्रुप के पास अल्फा कार्बन हो और उस पर हाइड्रोजन अटैच्ड हो, ताकि जैसे ही ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज आए इधर से ये हाइड्रोजन खिंच के इसके पास चला जाए एच प्लस के फॉर्म में। तो किसी भी कंपाउंड में जिसमें कि जो कार्बन स्केलेटन फंक्शनल ग्रुप से ऑक्यूपाइड है उसके बगल में अल्फा कार्बन हो और साथ में प्रोटॉन्स देने की कैपेसिटी रखें, वहाँ पे ये शिफ्ट हो जाएगा, जिसकी वजह से कीटोनिक या एल्डिहाइडिक ग्रुप किसमें बदल जाएगा, इनॉल फॉर्म में, अल्कोहल के फॉर्म में बदल जाएगा, and that is known as tautomerism. ठीक है, इसी को बोलते हैं टॉटोमेरिज्म। बात समझ में आई? This is very very important that you need to know. जिन बच्चों को नहीं समझ में आई उनको मैं एक बार फिर से समझा देती हूँ, क्योंकि समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप इतना समझ जाओगे तो you are definitely on target. मैं क्या कह रही हूँ बेटा, मैं ये कह रही हूँ, सपोज करो हमारे पास ये कंपाउंड है, ठीक है, यहाँ पे एक कार्बन है, डेफिनेटली यहाँ पे हमारे पास एक कार्बन है और यहाँ पे हमारे पास दूसरा कार्बन है जिसपे कि हाइड्रोजन ग्रुप लगा हुआ है तीन।
जैसे हम इसको पोलर ए पोलर सॉल्वेंट में डालेंगे, कोई भी सॉल्वेंट में डालेंगे, क्या होगा, कीटोन है। इसको रिएक्शन करने का मन किया, इसने ये डबल बॉन्ड को तोड़ा तो ऑक्सीजन पे नेगेटिव आएगा, डेफिनेट सी बात है, ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, कार्बन पे पॉजिटिव आएगा। कार्बन पे जब पॉजिटिव चार्ज आएगा और ऑक्सीजन पे नेगेटिव आएगा तो ऑक्सीजन बगल वाले हाइड्रोजन से कहेगा आओ यार अल्कोहल बनाते हैं, जब तुम ही मुझे रिड्यूस करने की कैपेसिटी रखते हो तो आओ अल्कोहल बनाते हैं। व्हाट विल हैपन, ये कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज, ऊपर वाला ऑक्सीजन यहाँ से प्रोटॉन खींच लेगा, OH बदल जाएगा, और ये कार्बन पे क्या आ गया, नेगेटिव चार्ज, क्योंकि हाइड्रोजन तो H प्लस के फॉर्म में चला गया ना, ये वाला हाइड्रोजन H प्लस के फॉर्म में उसके पास चला गया। अब जैसे ही बगल बगल में मिला पॉजिटिव नेगेटिव, इन्होंने डबल बॉन्ड बना लिया, तो ये कैसा दिखेगा, ये ऐसा दिखेगा, सी डबल बॉन्ड OH। तो ज़रा आप ध्यान से देखिए इसमें और इसमें फ़र्क क्या है। ये कीटोन था, ये अल्कोहल बन गया है, इस अल्कोहल को हम लोग नाम दे देते हैं इनॉल, क्योंकि अल्कोहल के जस्ट बगल में आपका डबल बॉन्ड देखने को मिलेगा, ठीक है। तो this is known as tautomerism, कि जहाँ पे एक फंक्शनल ग्रुप के बगल में अगर अल्फा कार्बन पे हाइड्रोजन लगे हुए हैं तो ये डबल बॉन्डेड ऑक्सीजन वाला कार्बन वहाँ से हाइड्रोजन छीन लेगा और खुद को अल्कोहल में बदल सकता है। इसको बोलते हैं कीटो इनॉल टॉटोमेरिज्म। इसी तरीके से एल्डिहाइड में भी होता है। अब मज़े की बात, इस पर ट्रिक क्या लगानी है, कहीं पे भी आपको कीटोन दिखे आप समझ जाओ कि जैसे ये डबल बॉन्ड टूटेगा ओ के ऊपर नेगेटिव, तो बगल वाला हाइड्रोजन खींच के उसके ऊपर चिल्ला-, चिपका दो, और जहां तुम हाइड्रोजन चिपकाओगे वहीं उस कार्बन से डबल बॉन्ड बना दो। मतलब मैम आप क्या ट्रिक समझा रहे हो? मैं बच्चे ये ट्रिक समझा रही हूँ कि अगर मेरे को ये कंपाउंड दिया जाएगा और बोला जाएगा कि इसका इनॉल फॉर्म क्या होगा, तो मैं कुछ नहीं करूँगी। मैं डायरेक्टली जहाँ पे मुझे कार्बन दिख रहा है जिसके ऊपर ऑक्सीजन अटैच्ड है, वहाँ पे मैं डबल बॉन्ड लगाऊंगी दूसरे कार्बन के साथ, ऑक्सीजन के साथ OH चिपका दूंगी, मेरी बात खत्म। जहाँ ऑक्सीजन है उसके कार्बन के बगल वाले कार्बन पे डबल बॉन्ड लगाओ, ये वाला बॉन्ड खत्म करो, ऊपर हाइड्रोजन चिपकाओ। ये आपकी ट्रिक है कीटो इनॉल बनाने के लिए, and that is very very important that you need to know. ठीक है, तो ये चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए। फाइन, आई होप इतने के बाद तो आपको समझ में आ ही गई होंगी। ठीक है, नाउ आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे के कंसेप्ट्स पढ़ते हैं। अब हम कुछ बेसिक बेसिक बातें करेंगे, जैसे कि अगर हम रिएक्शन मैकेनिज्म को देखें तो क्या-क्या रिएक्शन मैकेनिज्म के इंटरमीडिएट्स बन सकते हैं, that is also very very important. कभी भी अगर किसी बॉन्ड, भाई डेफिनेट सी बात है Organic Chemistry में बॉन्ड तो टूटना ही टूटना है, बिना बॉन्ड टूटे कुछ पॉसिबल नहीं है। तो अगर जब बॉन्ड टूटता है, फिजन होता है, टूटता है बॉन्ड, तो दो तरीके से टूट सकता है, हेट्रोलिटिक या होमोलिटिक। होमोलिटिक का मतलब है कि दो लोग आपस में आके प्यार से बॉन्ड बनाए थे, अब जब वो अलग हुए तो अपना अपना पार्ट लेके अलग हो गए। जैसे सी एल टू में एक क्लोरीन एक, अ, इलेक्ट्रॉन देता है, दूसरा क्लोरीन दूसरा इलेक्ट्रॉन देता है, तो जब ये टूटेगा तो एक क्लोरीन सी एल डैश के फॉर्म में, डैश बोल रही हूँ, दैट इज बेसिकली ये इलेक्ट्रॉन और दूसरा भी ऊपर एक इलेक्ट्रॉन, तो ये फ्री रेडिकल है कि मतलब शांति से एक एक इलेक्ट्रॉन लेके जुड़े थे एक दूसरे के साथ, अब जब अलग हुए तो अपना अपना शेयर लिया और निकल गए, सिंपल। ठीक, हेट्रोलिटिक का मतलब क्या होता है? हेट्रोलिटिक में होती है चीटिंग, जहाँ पे जुड़े तो दोनों एक साथ थे अच्छे इंटेंशन से, लेकिन अब एक के मन में लालच आ जाएगा, एक के मन में लालच आएगा तो क्या होगा, एक दूसरे का इलेक्ट्रॉन छीन लेगा, दूसरे को कंगाल करके चला जाएगा खुद अमीर बन के। मैक्सिमम हमारे आज के जनरेशन के लोग ऐसे ही होते हैं, ठीक है, तो इसमें इतना रोना गाना नहीं मचाना होता है। जब जनरेशन के लोग ही ऐसे हैं और लोगों की फितरत देखो, दूसरे लोग तुम्हारे साथ क्या करें वो तुम्हारे हाथ में नहीं होता, तुम हमेशा अच्छे रहने चाहिए, ठीक है। क्योंकि अगर तुम अच्छे इंसान रहोगे ना बेटा, ट्रस्ट मी, तुम्हें अंदर से प्राउड भी होगा और कॉन्फिडेंस भी रहेगा खुद के ऊपर। और भगवान कभी अच्छे लोगों के साथ इतना बुरा कुछ नहीं करते बच्चों। तुम अपने पे कॉन्फिडेंस रखो कि तुम किसी के साथ कुछ इतना नेगेटिव मत करो ना अपने साथ नेगेटिव होने दो, बड़ी सिंपल सी बात है, ठीक है। अभी आपकी लाइफ में कितना भी बुरा फेज क्यों ना चल रहा हो, कोई छोड़ के चला गया, किसी ने चीट किया, किसी ने कुछ किया, यार ये सब यहीं छूट जाता है, ठीक है। अभी आपका टाइम, आप सिर्फ पढ़ाई करो, क्योंकि पढ़ाई आपको जो दे सकता है वो और कोई नहीं दे सकता, ठीक। लोगों का काम है चीटिंग करना, लोग सब अपने फ़ायदे के लिए जुटते हैं और फ़ायदे के हिसाब से अलग हो जाते हैं। सो आपके लिए ये इंपॉर्टेंट है कि आप इस सिचुएशन को समझो और प्लीज़ अपने आप को you know mentally break down होने से बचाओ, क्योंकि आगे लाइफ तुम्हारा वेट कर रही है यार, जहाँ पे तुम्हारी मेहनत के हिसाब से बहुत सारी अच्छी चीज़ें मिलेंगी, है ना। अब देखो, इतना आपको समझ में आ गया कि जब भी चीटिंग होती है तो किसी ए, एक कोई होता है वो दोनों का इलेक्ट्रॉन छीन के भाग जाता है और दूसरे वाले को कंगाल छोड़ देता है। इस वजह से जब भी हेट्रोलिटिक क्लीवेज होता है तो दो चीज़ें बनती हैं, या तो न्यूक्लियोफाइल बनता है या तो इलेक्ट्रोफाइल बनता है, दोनों भी बन सकते हैं। न्यूक्लियोफाइल वो होता है न्यूक्लियस लविंग, और न्यूक्लियस लविंग कौन होगा भैया, जिसके पास भर भर के इलेक्ट्रॉन होंगे या तो लोन पेयर होगा, क्योंकि यही अपने इलेक्ट्रॉन शेयर करने की कैपेसिटी रखते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रोफाइल कौन होता है? इलेक्ट्रोफाइल का मतलब जिसके पास पॉजिटिव चार्ज है बहुत भर भर के और वो चाहता है कि इलेक्ट्रॉन उसके पास आए। तो जो इलेक्ट्रोफाइल होता है इसका मतलब होता है कि जो इलेक्ट्रॉन लविंग, इलेक्ट्रॉन सीकिंग, जिसको इलेक्ट्रॉन चाहिए। न्यूक्लियोफाइल क्या होता है? जिसको लोन पेयर है भर भर के और नेगेटिव चार्ज है भर भर के, उसको न्यूक्लियस चाहिए, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए। अब आगे बात करते हैं रिएक्शन इंटरमीडिएट्स में मैंने बताया कि कार्बोकैटायन बन सकता है, कार्बन आयन बन सकता है, फ्री रेडिकल बन सकता है। अब ये इतना सा शॉर्ट आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें बताएगा। जब कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आता है कार्बोकैटायन बोलते हैं, नेगेटिव को कार्बन आयन बोलते हैं, और अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आ जाए तो फ्री रेडिकल बोलते हैं, ये हम सबको पता है, ठीक। कार्बोकैटायन क्या होता है बेटा? कार्बोकैटायन sp2 hybridized होता है और इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है? प्लेनर स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। कार्बन आयन sp3 hybridized होता है और इसका पिरामिडल शेप होता है। अब आप बोलोगे मैम ऐसा क्यों, दोनों तो कार्बन ही है। अगर किसी कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आ गया, इसका मतलब क्या है कि तीन ही बॉन्ड वो बना पाया है। तीन बॉन्ड का मतलब तीन बॉन्ड कैसे बनेगा, एक एस और दो पी, तो हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगी, sp2। सिमेट्री क्या हो जाएगी, प्लेनर सिमेट्री, ठीक। और मैंने आपको पहले भी समझाया था कि टर्शरी कार्बोकैटायन ज़्यादा स्टेबल होता है, more than secondary, more than primary, ये आपको सारे ऑर्गेनिक के लेक्चर्स में समझा रखा है, है ना। क्यों ऐसा होता है? इंडक्टिव इफेक्ट की वजह से। जब कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आता है तो उसके बगल में जितने कार्बन भाई लगे रहेंगे ना, वो उस टाइम पे उसको अपने इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं, इसी को बोलते हैं plus I effect, inductive effect, ठीक है। इस वजह से टर्शरी वाला सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है, फिर सेकेंडरी, फिर प्राइमरी। अगर आप कार्बन आयन की बात करो, कार्बन पे नेगेटिव चार्ज, यानी ऑलरेडी कार्बन पे क्या है, तीन हाइड्रोजन बॉन्ड बने हुए हैं और दो इलेक्ट्रॉन और आ गए नेगेटिव चार्ज, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि इसके पास तीन तो आपके क्या हो गए, दो इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आ गए, इसका मतलब इनको अपना ऑर्बिटल चाहिए और तीन पहले से हैं, तो चार हो गए टोटल जितने आपको ऑर्बिटल चाहिए, तीन हाइड्रोजन वाले और एक ही नेगेटिव चार्ज वाला इलेक्ट्रॉन का। चार कैसे बनेगा, एक एस से और तीन पी से। दैट्स वाई इसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगी, एस पी थ्री, और सिमेट्री क्या हो जाएगी, पिरामिडल। ठीक है, अब कार्बन पे पहले ही दो इलेक्ट्रॉन्स का भार है, तो जिस, जितने ज़्यादा इसको इलेक्ट्रॉन तुम दोगे उतना ज़्यादा ये अनस्टेबल हो जाएगा, इसलिए टर्शरी वाला सबसे कम स्टेबल होता है, क्योंकि पहले ही बेचारा नेगेटिव इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन झेल के बैठा है, ऊपर से इसके भाई भी इसकी तरफ इलेक्ट्रॉन फेंकेंगे तो डेफिनेट सी बात है कि उतना स्टेबल नहीं रहेगा। इसलिए इसकी स्टेबिलिटी रहती है कि प्राइमरी वाला सबसे स्टेबल रहता है, आसपास कोई नहीं, सेकेंडरी वाले में बस एक कोई देता है, टर्शरी वाले में दोनों तीनों साइड से दे रहे होते हैं। ठीक है, फ्री रेडिकल सेम ऐसे ही बिहेव करता है जैसे आपका कार्बोकैटायन बिहेव करता है, तो आपका सब कुछ फ्री रेडिकल का एज इट इज कार्बोकैटायन की तरह है, तो आपको इसको अलग से समझने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, अब आते हैं इंडक्टिव इफेक्ट पे। इंडक्टिव इफेक्ट बेटा क्या करता है, इंडक्टिव इफेक्ट का मतलब होता है कि बेसिकली जब भी सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स सैचुरेटेड बॉन्ड के अलोंग, देखो होता क्या है, सीधी सी बात समझो, कोई अगर सपोज करो ये सी एच थ्री है, ये सी एच टू है प्लस में, तो ये सिग्मा बॉन्ड है, यहाँ पे कोई डबल बॉन्ड तो है नहीं, तो सिग्मा बॉन्ड हमेशा अनसैचुरेटेड सिंगल बॉन्ड होता है। इसके अक्रॉस कोई भी अपने इलेक्ट्रॉन्स दूसरे की तरफ फेंकने की टेंडेंसी रखता है ना, तो that is called inductive effect. Sigma bond के थ्रू कोई भी अगर अपने एडजेसेंट कार्बन पे या तो इलेक्ट्रॉन फेंकने की, या अगर मैं यहाँ पे एन ओ टू लगा दूं तो खींचने की टेंडेंसी रखता है, दैट इज इंडक्टिव इफेक्ट। मतलब सिग्मा बॉन्ड के थ्रू अगर कोई लेने या देने की टेंडेंसी रखता है, दैट इज इंडक्टिव इफेक्ट। ठीक है, तो प्लस आई इफेक्ट किसको, सॉरी ये माइनस आई हो जाएगा, ओके हाँ यहाँ पे ये आपका माइनस आई होगा, ये गलती से आपका प्लस लिख दिया है, इसको आप माइनस कर लो। ठीक है, तो अब हम माइनस आई इफेक्ट देखते हैं कि कौन इलेक्ट्रॉन खींचने की टेंडेंसी सबसे ज़्यादा रखता है। तो ये आपको ट्रिक की तरह याद रखना है कि सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट इलेक्ट्रॉन खींचता है नाइट्रो ग्रुप, फिर खींचता है साइनाइड ग्रुप। मतलब ये इलेक्ट्रॉन के कह लो भूखे रहते हैं, इनको कहीं पे भी लगा दो ये तुरंत सबसे इलेक्ट्रॉन छीनना चालू कर देंगे। ठीक, तो सबसे ज़्यादा माइनस आई कौन होता है, नाइट्रो ग्रुप, फिर होता है आपका साइनाइड ग्रुप, फिर होता है आपका कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप, फिर आपका आता है फ्लोराइड, क्लोराइड, ब्रोमाइड, आयोडाइड और अंत में हाइड्रोजन। हाइड्रोजन ऐसा आदमी है ना, इतना सीधा साधा कि इलेक्ट्रॉन मतलब इसका जब जिसको मन करता है इसको बेवकूफ़ बना के चला जाता है। इससे कभी हम पॉजिटिव आई भी करवा सकते हैं, कभी हम नेगेटिव आई भी करवा सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन कि ये कैसे मीडियम में तोड़ रहे हो तुम। ठीक है, बहुत सीधा साधा है ये। सबसे ज़्यादा कौन चोर है, नाइट्रो, फिर साइनाइड, फिर कार्बोक्सिलिक एसिड, फिर fluorine, chlorine, bromine and iodine. ठीक है, ये इतना ज़्यादा स्ट्रांगली अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन्स खींचते हैं। फिर बात करते हैं कि प्लस आई इफेक्ट क्या होता है। प्लस आई इफेक्ट का मतलब होता है कि कौन अपना इलेक्ट्रॉन कितना ज़्यादा सिग्मा बॉन्ड के थ्रू देने की कोशिश कर रहा है, that is very very important. तो डेफिनेट सी बात है कि भैया टर्शरी कार्बन तीन अगर सी एच थ्री लगा रहेगा और इस पर पॉजिटिव चार्ज आ गया तो ये क्या करेंगे, तीनों तीनों साइड से अपने भाई को इलेक्ट्रॉन देने की कोशिश करेंगे, तो ये सबसे ज़्यादा स्टेबल रहेगा। इस वाले कार्बन पे आया लेकिन दो ही साइड से सी एच थ्री है तो दो ही साइड से बेचारे को मदद मिल पा रही है। प्राइमरी वाले पे एक ही साइड से मदद मिल पा रही है, और उससे बुरा कि इसके आगे पीछे कोई है ही नहीं, उसको मदद ही नहीं मिल पा रही। और सबसे एंड में डी और एच, डी कुछ नहीं है, हाइड्रोजन का ही आपका आइसोटोप होता है ना, हेवी वाटर जिसको आप बोलते हो, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया कि plus I effect generally carbon के कंपाउंड्स में देखा जाता है और माइनस आई जनरली उनमें देखा जाता है जो कि कार्बन से ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। अगर आपको ये सिंपल सी ट्रिक दिमाग में याद है तो आप कभी प्लस आई माइनस आई में धोखा नहीं खाओगे। देखो प्लस आई कहाँ देखने को मिल रहा है, सारे कार्बन के कंपाउंड्स में, कार्बन में और हाइड्रोजन में। माइनस आई कहाँ देखने को मिल रहा है, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, है ना, फिर नाइट्रोजन, फिर ऑक्सीजन या फिर हैलोजन। तो जो भी कार्बन से ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, मतलब कार्बन के आगे वाले ग्रुप, जैसे कि ग्रुप 15, ग्रुप 16, ग्रुप 17, इनके जितने अगर एटम आपको दिख जाए, इसका मतलब माइनस आई लगाएँगे वो, ठीक है। और अगर कार्बन की रिंग दिखे तो वो प्लस आई लगाएँगे। अगर आपको ये ट्रिक याद है, you are definitely on target. Fine. अब बात करते हैं इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट की। बच्चे इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका रेजोनेंस या मीजोमेरिक इफेक्ट है, ठीक है। इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट आपको बस नाम की तरह याद रखना है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका ये है रेजोनेंस एंड मीजोमेरिक इफेक्ट, ठीक है। इसके बाद हम लोगों को क्वेश्चंस प्रैक्टिस करनी है, ठीक। इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट क्या होता है? इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट क्या होता है कि जब किसी पाई बॉन्ड के अगेंस्ट, क्या है यहाँ पे, it involves complete transfer of pi electrons of multiple bond towards one of the bonded atoms in presence of an attacking reagent. क्या मतलब है इसका? सपोज करो अगर मेरा यहाँ पे इस तरीके से लगा हुआ है, सपोज करो C H C H three और यहाँ पे लगा हुआ है मान लो ओ एच, सपोज करिए ऐसे लगा हुआ है, तो जब ये पाई बॉन्ड टूटेगा तो किधर टूटेगा? मैम हमें कैसे पता किधर टूटेगा? वही तो वो कह रहा है कि ओ लगा है इधर, कार्बन से ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव, मतलब इलेक्ट्रॉन को छीनने की टेंडेंसी, मतलब इलेक्ट्रॉन इधर साइड अट्रैक्ट होगा, है ना, ऑक्सीजन छीनेगा उसको। देखो जैसे मैं फिर से बना के बता देती हूँ, C H three C double bond C O H, ठीक है, यहाँ पे एक हाइड्रोजन, यहाँ पे एक हाइड्रोजन, ठीक। अब देखो ये जब डबल बॉन्ड टूटेगा किसी, किसी भी आप कह लो किसी के भी अटैकिंग रिएजेंट के प्रेजेंस में या फिर कह लो किसी ग्रुप के प्रेजेंस में, जब ये डबल बॉन्ड टूटेगा कहाँ टूटेगा? दोनों साइड तो कार्बन है, दोनों भाई भाई जैसे लग रहे हैं, लेकिन इस इधर साइड में जो ओ एच है ना ये ज़्यादा दुष्ट है, इसको इलेक्ट्रॉन, ये, ये ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इलेक्ट्रॉन चाहिए इसको, तो ये कहेगा ये डबल बॉन्ड इधर तोड़ो ताकि इस कार्बन पे नेगेटिव आए, इस कार्बन पे पॉजिटिव आए। चलो कोई बात नहीं, अगर इस पे पॉजिटिव आएगा तो पीछे वाला इसको सपोर्ट कर देगा, और इधर नेगेटिव आया तो इधर वाला इलेक्ट्रॉन खींच खींच के इसको सपोर्ट कर देगा। इसी को बोलते हैं इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट, कि कोई ऐसा ग्रुप जिसके प्रेजेंस में डबल बॉन्ड हमेशा उसके साइड में टूटे, that is known as basically प्लस ई, कि जहाँ लगा है वहीं पे टूट रहा है। माइनस ई का मतलब जहाँ लगाओगे उसके ऑपोजिट टूट रहा है। जैसे ये वाला ग्रुप जो है ये क्या कर रहा है, उसके ऑपोजिट ही तो डबल बॉन्ड को तोड़वा रहा है ना। तो मतलब डबल बॉन्ड टूटने की वजह से पाई बॉन्ड का डिस्प्लेसमेंट अगर इसी साइड हो तो प्लस आई, नहीं हो तो minus I, minus E sorry, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। और ये तो बेटा Organic Chemistry में दिमाग खराब बात है ये। अरे भैया कॉमन सेंस है ये। कॉमन सेंस कैसे है अगर आपने इनऑर्गेनिक पढ़ा है तो? कार्बन कार्बन तो दोनों जगह सेम है। आगे वाले चेन में देखो कौन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ऑक्सीजन की कार्बन? मैम ऑक्सीजन। तो अगर ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ये बॉन्ड को किधर खींचेगा? इधर खींचेगा। इधर खींचेगा तो नेगेटिव चार्ज किधर आएगा? ऑक्सीजन की तरफ आएगा। यही तो आपको ध्यान रखना है कि जो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है वो नेगेटिव चार्ज लेगा, जो कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है वो पॉजिटिव चार्ज लेगा। इसी को इन्होंने अलग से नाम दे दिया है, दैट इज इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट जिससे मैक्सिमम रिएक्शंस आपकी गवर्न हो जाती हैं, दैट इज रेजोनेंस और मीजोमेरिक इफेक्ट जिसको बोलते हो। इसमें क्या होता है, इसमें ना as a polarity produced in the molecule by interaction of pi bonds and between pi bonds and lone pair at the adjacent atom. क्या मतलब है इनका? इनका मतलब ये है, जैसे सिंपल से देखो यहाँ पे बेंजीन का ये एक स्ट्रक्चर आप एक ये भी जानते हो, एक ये भी जानते हो। अब मैं आपको बोलूँ दोनों में से कौन सा सही है, आप बोलोगे मैम दोनों ही सही हैं। क्यों दोनों सही हैं? क्योंकि बेंजीन में एक रिंग होती है जिसमें कि तीन पाई बॉन्ड्स होते हैं और वो ना ऑल्टरनेट पोजीशन पे हमेशा रोटेट करते रहते हैं, इसलिए हम लोग बेंजीन को ऐसे बना देते हैं कि इनका जो पाई बॉन्ड तीन कार्ब तीन बॉन्ड है वो पूरे रिंग में रोटेट कर रहा है, ना कि एक जगह स्टेबल है, ठीक है। वो ऐसे बना देते हैं हम लोग। क्यों बनाते हो बेटा ऐसे? क्योंकि मैम अगर आप इसको तोड़ोगे, इस बॉन्ड को तोड़ोगे तो एक तरफ नेगेटिव आएगा, एक तरफ पॉजिटिव आएगा, ठीक है। अब फिर ये वाला बॉन्ड टूटेगा तो यहाँ पॉजिटिव आएगा, यहाँ नेगेटिव आएगा। ये वाला बॉन्ड, ये वाला बॉन्ड टूटेगा तो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे पॉजिटिव आएगा, यहाँ पे नेगेटिव आएगा। तो मैम हमेशा पॉजिटिव नेगेटिव के बीच में बॉन्ड बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है। एक बॉन्ड यहाँ हो जाएगा, एक बॉन्ड यहाँ हो जाएगा, एक बॉन्ड यहाँ हो जाएगा। एग्जैक्टली वही स्ट्रक्चर तो बन रहा है मैम, बी वाला। तो आप एक को बॉन्ड तोड़वा के अगर ट्राई करोगे तो बी वाला बन जाएगा, ठीक है। फिर से देख लो, जैसे ये वाला कंपाउंड है, ठीक है, ये वाला कंपाउंड है, अगर ये बॉन्ड तोड़ोगे तो एक जगह पॉजिटिव एक जगह नेगेटिव, फिर ये वाला एक जगह पॉजिटिव एक जगह नेगेटिव, तो जो दूसरा वाला बॉन्ड आएगा वो इन तीनों के बीच में आ जाएगा, ठीक है। इसी को कहते हैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, कि मतलब कोई एक स्ट्रक्चर में ये रह ही नहीं सकता, ये बॉन्ड तोड़ता रहेगा, बी में चेंज होता रहेगा, बी वाला बॉन्ड तोड़ता रहेगा, ए में चेंज होता रहेगा। इसी को कहते हैं रेजोनेंस। कि ये जो पाई बॉन्ड है ये एक जगह स्टेबल है ही नहीं, ये ना पूरे रिंग में घूमता रहता है, क्योंकि घूमता रहेगा तो उसकी स्टेबिलिटी बढ़ेगी, एनर्जी डिवाइडेड रहेगी पांचों कार्बन पे, छहों कार्बन पे, ठीक है। इसी को बोलते हैं रेजोनेंस। अब रेजोनेंस में कुछ लोग होते हैं जो पाई बॉन्ड को अपनी तरफ खींचने की, मतलब बेंजीन रिंग है इसमें आपका रेजोनेंस है ही है, कुछ लोग होते हैं जो इस रेजोनेंस को खींचने की कोशिश करते हैं, उसको बोलते हैं माइनस आर या माइनस एम इफेक्ट, कि भैया ये बेंजीन रिंग से चालू बन रहे हैं, इससे खींचने की तरफ अपनी तरफ रेजोनेंस बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ लोग होते हैं जो बेंजीन रिंग को देने की कोशिश करते हैं, वो इससे खींच नहीं पाएंगे, उसको बोलते हैं प्लस आर या प्लस एम इफेक्ट। तो प्लस आर या प्लस एम इफेक्ट क्या है कि जो अपने इलेक्ट्रॉन्स भी बेंजीन रिंग में रेजोनेंस मतलब घुमा दे।
रेजोनेंस का कोई मतलब नहीं होता। रेजोनेंस का मतलब होता है कुछ नहीं, ये एक बेंजीन रिंग है जहाँ पे पाई बॉन्ड है और सिग्मा बॉन्ड ना इस तरीके से परपेंडिकुलर ऑर्बिटल्स में घूम रहे हैं, सैंडविच बने हुए हैं, ऊपर सिग्मा, ऊपर पाई बॉन्ड, नीचे पाई बॉन्ड, ठीक है। इसीलिए बोलते हैं सैंडविच स्ट्रक्चर होता है बेंजीन का, कि बीच में जैसे चीज़ की लेयर पड़ी रहती है सैंड-, सैंडविच में, उसी तरीके से आपका सिग्मा बॉन्ड होता है, ऊपर और नीचे दोनों जगह पाई बॉन्ड घूम रहे होते हैं, ठीक। अब इंपॉर्टेंट ये है कि आपको प्लस आर और माइनस आर समझ में आए। कभी भी बच्चे अगर बेंजीन रिंग से कोई इस रेजोनेंस के इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करे उसको कहते हैं माइनस आर या माइनस एम, और कोई अगर इसको देने की कोशिश करे उसको बोलते हैं प्लस आर और प्लस एम। ये चीज़ें आपको याद रखनी है और ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जो प्लस आर वाले ग्रुप होते हैं इसका मतलब ये बेंजीन रिंग को दे रहे हैं, इसका मतलब ये बेंजीन से स्ट्रॉन्ग नहीं हो सकते, तभी तो बेंजीन को दे रहे हैं ना। और माइनस आर और माइनस एम वाले मतलब ये बेंजीन से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ये उसके रेजोनेंस को और बढ़ा देंगे। अब ज़रा ध्यान से देखो, यहाँ पे डबल बॉन्ड ऑक्सीजन है तो रेजोनेंस बढ़ेगी ही, यहाँ पे भी डबल बॉन्ड ऑक्सीजन है रेजोनेंस बढ़ेगी, यहाँ पे भी डबल बॉन्ड ऑक्सीजन है, यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड नाइट्रोजन है और यहाँ पे भी डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और नाइट्रोजन है। तो रेजोनेंस हमेशा क्या होता है कि अगर रेजोनेंस किसी भी स्ट्रक्चर में कैसे पॉसिबल होता है बच्चों, कहीं पे भी डबल बॉन्ड है तो एक बॉन्ड छोड़ के या तो डबल बॉन्ड हो या तो लोन पेयर हो, जहां पे ये कंडीशन आपको फुलफिल होती दिख जाए समझ जाओ वहीं रेजोनेंस पॉसिबल है। फॉर एन एग्जाम्पल ये एक डबल बॉन्ड है पोजीशन नंबर वन, इसका एक बॉन्ड छोड़ के तुरंत डबल बॉन्ड रेजोनेंस पॉसिबल, इसका एक बॉन्ड छोड़ के तुरंत डबल बॉन्ड रेजोनेंस पॉसिबल, ठीक है। तो रेजोनेंस पॉसिबिलिटी के लिए क्या, क्या की पॉइंट मैम ने बताया? मैम ने बताया कि एक बॉन्ड छोड़ के किसी भी डबल बॉन्ड के बगल में या तो लोन पेयर हो या तो या तो डबल बॉन्ड हो, रेजोनेंस हो जाएगा। एक डबल बॉन्ड, एक बॉन्ड छोड़ के दूसरा डबल बॉन्ड, फिर एक बॉन्ड छोड़ के तीसरा डबल बॉन्ड और फिर एक बॉन्ड छोड़ के फिर से डबल बॉन्ड, हो गया, मिल गया रास्ता। अब ये लोग यहीं पे सिकड़ी खेलते रहेंगे, यहीं पे अपने इलेक्ट्रॉन्स घुमाते रहेंगे, हो गया रेजोनेंस स्टेबल। अच्छा, अब आप सोचोगे कि मैम बेंजीन रिंग पे अगर कार्बोक्सिलिक एसिड लग जाता है तो क्यों रेजोनेंस हो जाता है, क्यों वो लोग अपने इलेक्ट्रॉन को इधर खींच लेते हैं? देखो जरा, इधर पूरा रेजोनेंस है ही, इलेक्ट्रॉन घूम ही रहा है पूरे बेंजीन रिंग में, साथ में एक बॉन्ड छोड़ के फिर से डबल बॉन्ड मिल गया, ठीक है, फिर एक बॉन्ड छोड़ के यहाँ पे लोन पेयर मिल जाएगा ऑक्सीजन के ऊपर और यहाँ पे भी लोन पेयर मिल जाएगा। बढ़िया, इधर वाले इलेक्ट्रॉन इधर भी घूमेंगे, इधर भी घूमेंगे, बढ़ गया रेजोनेंस। तो जहां पे भी बेंजीन रिंग के बगल में या तो तुम डबल बॉन्ड ऑक्सीजन लगा दो या कोई लोन पेयर वाला कंपाउंड लगा दोगे, वो बेंजीन रिंग के रेजोनेंस को अपनी तरफ घुमाना कोशिश कर, शुरू कर देगा, अपनी तरफ लपेटना शुरू कर देगा, दैट इज माइनस आर या माइनस एम इफेक्ट। और जिसमें ये कैपेबिलिटी नहीं है, अब ओ एच में कहाँ कोई डबल बॉन्ड है, सिर्फ ऑक्सीजन पे लोन पेयर है, तो ऑक्सीजन वाला लोन पेयर बेंजीन रिंग के साथ बस घूमेगा, ऑक्सीजन वाला लोन पेयर बेंजीन रिंग के साथ बस घूमेगा। तो कहीं पे भी अगर डबल बॉन्ड के साथ लोन पेयर आ जाए माइनस एम या माइनस आर इफेक्ट, और ना आए तो प्लस एम या प्लस आर इफेक्ट। ये ट्रिक आपको याद रहनी चाहिए। अब आते हैं last effect, that is hyper conjugation. Hyper conjugation क्या कहता है बेटा? हाइपर कॉन्जुगेशन कहता है कि यहाँ पे तो सिग्मा बॉन्ड्स के अलोंग ही डीलोकलाइजेशन होता है। कैसे होता है अब मैं बताती हूँ। ये इन्होंने लिख रखा है कि अनशेयर्ड पी ऑर्बिटल। देखो ये कार्बन है जिसपे कि तीन हाइड्रोजन लगे हुए हैं, ये कार्बन है जिसपे कि दो हाइड्रोजन लगे हुए हैं और साथ में तीसरा एक सी एच थ्री ग्रुप लगा है। ये कार्बन है जहाँ पे दो सी एच थ्री ग्रुप लगे हुए हैं, सिर्फ एक हाइड्रोजन लगा हुआ है, ठीक है। ये इससे ज़्यादा स्टेबल है, सॉरी गलत साइन बना दिया मैंने, ये इससे ज़्यादा स्टेबल है। अब कहोगे मैम क्यों? हाइपर रेजोनेंस की वजह से। क्या होता है, ये जो हाइड्रोजन होता है ना, इसके पास समवॉट रेजोनेंस जैसी पावर होती है कि ये जैसे ही कार्बन पे जितने ज़्यादा हाइड्रोजन लगे होंगे सिग्मा बॉन्डेड, उतना ज़्यादा चांसेस है कि हाइड्रोजन अपने इलेक्ट्रॉन्स कार्बन को दे दे, ठीक है, और ख़ुद वो बॉन्ड हटा ले। That is called hyper conjugation. Hyper conjugation का मतलब ये है कि कोई भी कार्बन जो अल्फा कार्बन है या सिग्मा कार्बन है, जो भी आप बोल लो, ठीक है, सॉरी अल्फा कार्बन है जिसपे कि सिग्मा बॉन्ड पे हाइड्रोजन लगे हुए हैं, सिग्मा बॉन्ड यानी पास वाले सिंगल बॉन्ड, अगर उस पर हाइड्रोजन लगे हैं तो हाइड्रोजन बड़े सीधे साधे हैं, वो कहते हैं यार ले लो तुम मेरा, मेरा ले लो, मेरा बॉन्ड ले लो, लेकिन तुम खुश रहो, ठीक। इसके पास तीन कार्बन है तो तीन साइड से खुशी है क्योंकि तीनों कार-, तीनों हाइड्रोजन अपना आसानी से देने को तैयार हो जाएंगे। इसके पास देखो जरा ध्यान से दो ही हाइड्रोजन है तो दो ही तरफ से मदद मिलेगी। सी एच थ्री वाला तो है देगा थोड़ा सा, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं देगा जितना हाइड्रोजन दे पाएगा। और इधर एक ही बेचारा हाइड्रोजन है जो एकदम निस्वार्थ कहता है कि मेरा तुम पूरा ले लो, मैं ऐसे ही खुश हूँ, ठीक है। इसके हिसाब से हमेशा प्राइमरी वाला ज़्यादा स्टेबल होता है, फिर ये वाला आता है प्राइमरी वाला, देन सेकेंडरी वाला, देन टर्शरी वाला। अब हाइपर कॉन्जुगेशन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इफेक्ट होता नहीं है, इसलिए आपको बस इसको नाम भर का याद रखना है, बहुत ज़्यादा याद नहीं रखना है। फाइन, अब चलिए प्रैक्टिस करते हैं कुछ कुछ क्वेश्चंस, क्योंकि क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसी क्वेश्चंस के साथ मैं आपको ट्रिक्स भी बताऊंगी। जैसे कि इसका आई यू पी ए सी नॉमेनक्लेचर बताओ क्या होगा। डबल बॉन्ड है, फिर क्लोरीन भी है, ब्रोमीन भी है। तो आप मुझे बताओ क्लोरीन, ब्रोमीन और डबल बॉन्ड में कौन ज़्यादा, कौन ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है? तो मैम आपने पहले पढ़ाया था, क्या पढ़ाया था मैम ने? यहाँ पे ज़रा ये वाली स्लाइड देखो, मैम ने क्या पढ़ाया है कि कभी भी डबल बॉन्ड आए तो उससे ऊपर सारे ग्रुप्स रखे जाते हैं, उससे ऊपर सारे के सारे ग्रुप्स रखे जाते हैं। तो यहाँ पे जब आप ये वाला ग्रुप देखोगे, जब आप पहला क्वेश्चन देखोगे आई यू पी ए सी नॉमेनक्लेचर, तो पहली बात, पहली बात कार ये क्लोराइड और ब्रोमाइड में कौन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है? मैम क्लोराइड ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो नामकरण किसके हिसाब से होगा? क्लोराइड के हिसाब से होगा, क्योंकि मैम ने ट्रिक बताई है कि क्लोराइड वाला ज़्यादा ऊपर आता है तो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो ये हो गया कार्बन वन, ये हो गया कार्बन टू, ये हो गया कार्बन थ्री। तो तीसरे पोजीशन पे ब्रोमो लगा है, कहीं पे भी अगर तीसरे पे ब्रोमो दिख जाए वही आंसर हो जाएगा, यानी option C, three bromo one chloro hexene. भाई डेफिनेट सी बात है, ये, ये तो सबसे ज़्यादा स्ट्रांग हो गया ना, एल्कीन सबसे ज़्यादा स्ट्रांग हो गया, तो हमेशा ये बिल्कुल चेन में चिपका हुआ है, क्लोज चेन है, तो नाम हमेशा एल्कीन का आएगा। लेकिन जहाँ क्लोराइड लगा है वो पहला पोजीशन हो जाएगा, क्योंकि क्लोराइड ज़्यादा स्ट्रांग है ब्रोमीन के कंपैरिजन में। अब ये बड़ा ईजी नॉमेनक्लेचर का क्वेश्चन है, इसलिए आप इसके और क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है।
अब हमसे पूछा गया है कि इसमें बताओ आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर में इनकी डिक्रीजिंग ऑर्डर प्रायोरिटी क्या होगी। डायरेक्टली जो मैंने आपको बताया वही क्वेश्चन पूछ दिया है, इसीलिए मैंने बोला है कि वो एज इट इज याद रखो। तो मैंने आपको क्या बताया, सबसे ज़्यादा होता है आपका कार्बोक्सिलिक एसिड, फिर आपका सल्फोनिक एसिड, फिर आपके कार्बोक्सिलिक एसिड के डेरिवेटिव एंड लास्ट में एल्डिहाइड। तो ऑप्शन क्या आ जाएगा, ऑप्शन बी। ठीक है, तो ये आपको बहुत इंपॉर्टेंटली पता होने चाहिए, वो ट्रिक्स आपको याद रहनी चाहिए। ठीक है, आगे आते हैं। अब ये बोला गया है कि three methyl pent two ene two, uh, pent three ene two ol. इसका मतलब सबसे पहले तो अल्कोहलिक ग्रुप प्राइमरी होगा, पाँच कार्बन है इसमें, अल्कोहल तो सब में दिख रहा है हमको, पाँच कार्बन होने चाहिए और तीसरे पोजीशन पे मिथाइल लगा होना चाहिए और दूसरे पे अल्कोहल होना चाहिए, दूसरे पे अल्कोहल, तीसरे पे मिथाइल भी होना चाहिए और साथ में डबल बॉन्ड कार्ब, अ, ये डबल बॉन्ड भी होना चाहिए। ईन लिखा हुआ ना, ईन, ईन का मतलब हो गया डबल बॉन्ड। तो तीसरे कार्बन पे दो चीज़ें होनी चाहिए, पहली चीज़ तो एक मिथाइल का ग्रुप होना चाहिए, सी एच थ्री होना चाहिए, और दूसरा डबल बॉन्ड होना चाहिए। कौन सा ये सेटिस्फाई कर रहा है, ये वाला। देखो कैसे, वन टू थ्री, ठीक, फोर एंड फाइव। तीसरे पोजीशन पे डबल बॉन्ड, तीसरे पोजीशन पे डबल बॉन्ड, दूसरे पोजीशन पे अल्कोहल और तीसरे पोजीशन पे ये एक मिथाइल ग्रुप हो गया, ये सेटिस्फाई। तो ये हो गया ऑप्शन ए। ठीक है, I hope आपको ये चीज़ें समझ में आ रही हों। अगर आप ये वाला देखो तो ये वाला तो बेटा पहले ही कार्बन पे इन्होंने अल्कोहल लगा दिया तो ये गलत हो जाएगा। यहाँ पे देखो इन्होंने तीसरे कार्बन पे अल्कोहल लगाया, ये भी गलत हो जाएगा। यहाँ पे इन्होंने लगाया तो दूसरे कार्बन पे है, लेकिन दूसरे ही कार्बन पे इन्होंने डबल बॉन्ड भी लगा दिया है तो ये भी गलत हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ऑर्गेनिक के क्वेश्चंस में अप्रोच करना होता है या आगे बढ़ना होता है। अब देखो ये आपसे पूछ रहे हैं कि अल्कोहल के डिहाइड्रेशन के लिए कौन सबसे स्टेबल कार्बोकैटायन देगा। ऐसे सेम क्वेश्चन हमने अल्कोहल वाले चैप्टर में भी कवर करा रखे हैं, इसीलिए मैं आपको बार-बार बोलती हूँ कि जो मैंने लेक्चर्स बनाए हैं उसमें GOC के कंसेप्ट वहीं पे कवर करा रखे हैं, तो आप डायरेक्टली वो भी देखोगे तो कोई इशू नहीं है। हमें पता है कि जब अल्कोहल डिहाइड्रेट होगा तो कार्बोकैटायन बनेगा और कार्बोकैटायन सबसे स्टेबल होता है टर्शरी वाला, इसलिए ऑप्शन बी हो जाएगा, क्योंकि पहला वाला कैसा कार्बोकैटायन बनेगा, प्राइमरी कार्बोकैटायन बनेगा, दूसरा वाला टर्शरी कार्बोकैटायन बनेगा, ये वाला भी प्राइमरी बनेगा और ये वाला आपका सेकेंडरी बन जाएगा, क्योंकि इधर से एक देगा, इधर से एक चेन लगी हुई है, तो बी वाला will be your answer, क्योंकि यहाँ पे टर्शरी कार्बोकैटायन बनेगा। यहाँ से अल्कोहल में OH निकलेगा, सी पॉजिटिव, एक दो तीन, टर्शरी कार्बोकैटायन। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। फाइन, अब आगे आते हैं, आगे क्वेश्चन देखते हैं। ये बोल रहा है decreasing order of stability of carbanion. अब आपको मैंने क्या बताया था, कार्बन आयन हमेशा प्राइमरी ज़्यादा स्टेबल होता है, देन सेकेंडरी देन टर्शरी, क्योंकि आपको पता है, जरा ध्यान से देखिए, कार्बन आयन पे अगर नेगेटिव चार्ज आ रहा है तो नेगेटिव यानी पहले ही इलेक्ट्रॉन भरा हुआ है, अगर इसको पीछे से कोई धक्का देगा तो ये अनस्टेबल होगा अपने इलेक्ट्रॉन, तो जितने कम लोग धक्का दें वो उतना ज़्यादा स्टेबल हो जाए। ठीक, तो सबसे कम स्टेबल होगा वन वाला, सबसे कम स्टेबल वन वाला, क्यों? क्योंकि पीछे तीन सी एच थ्री लगे हुए हैं भैया, इसको पागल कर देंगे बिल्कुल इलेक्ट्रॉन धक्का दे दे के। तो सबसे कम वन वाला कहाँ ऑप्शन आ रहा है? ऑप्शन बी में, ठीक है। That is very very important. अब फोर वाला सबसे ज़्यादा स्टेबल क्यों है बेटा? इसलिए क्योंकि ध्यान से देखो ये बेंजीन रिंग है और बेंजीन रिंग के ऊपर लगा है सी एच टू माइनस, तो यहाँ पे रेजोनेंस, बगल में नेगेटिव चार्ज हो गया रेजोनेंस, तो रेजोनेंस सबसे ज़्यादा स्टेबल चीज़ें बनाता है, ठीक। और रेजोनेंस के बाद आता है आपका इंडक्टिव इफेक्ट। तो जैसे ही बेंजीन रिंग के बगल में नेगेटिव चार्ज लगेगा ये कहेगा कोई बात नहीं, हम अपने इलेक्ट्रॉन तो घुमाए रहे थे, तुम्हारे भी घुमा लेंगे, बढ़िया हमारा रेजोनेंस बढ़ गया, इसलिए सबसे ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा। तो resonance is more than plus I effect, ये आपको हमेशा याद रखना है, ठीक है। I hope आपको इतनी चीज़ें समझ में आई हो, नहीं आई हो तो you are absolutely free to question in the comment section और इन दी टेलीग्राम ग्रुप। वहाँ पे डेफिनेटली मैं हमेशा रिप्लाई करती हूँ टेलीग्राम ग्रुप में, तो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना जिसकी लिंक आपको मिल जाएगी या चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगी। दूसरी चीज़, आप इंस्टाग्राम पे Dr Tanya Singh ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे भी आप अपने डाउट्स पूछ सकते हो या कुछ भी अगर आपको क्वेरी हो आप पूछ सकते हो, हम वहाँ पे आपसे कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे। फाइन, ओके। अब कुछ क्वेश्चंस आपको होमवर्क में भी दे दिए जाएँ। अब आपसे पूछा जा रहा है मोस्ट स्टेबल फ्री रेडिकल, तो मोस्ट देखो सारे के सारे फ्री रेडिकल हैं, ठीक है, लेकिन इनमें से सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन होगा? तो वैसे तो मैं आपको आंसर बता देती हूँ डी वाला, और रीज़न भी बता देती हूँ क्या होगा इसमें, रेजोनेंस। रेजोनेंस के साथ साथ बगल में जो सी एच थ्री दो दो ग्रुप लगे हुए हैं ना इसको इलेक्ट्रॉन देने के लिए, इसलिए ये स्टेबल हो जाएगा। फ्री रेडिकल हमेशा कार्बोकैटायन की तरह बिहेव करता है। तो यहाँ पे क्या है, प्राइमरी कार्बोकैटायन है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सेकेंडरी कार्बोकैटायन है, यहाँ पे प्राइमरी है बिल्कुल बगल में लगा हुआ है, और ये थर्ड वाला कि एकदम बगल में लगा है तो रेजोनेंस में भी आ जाएगा और दूसरी तरफ से इधर से भी इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, तो यहाँ पे आर और आई दोनों इफेक्ट काम कर रहा है, ठीक है। कि एकदम बेंजीन रिंग के बगल में हो गया तो बेंजीन की वजह से रेजोनेंस चला जाएगा और बगल से दो लोग सपोर्ट करने के लिए तो हैं ही, है ना। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। अब हाइपर कॉन्जुगेशन इनमें से किन में नहीं होगी? हाइपर कॉन्जुगेशन मैंने क्या बताया, जब भी डबल बॉन्ड के बगल में, बगल वाले कार्बन पे अगर हाइड्रोजन लगा है तो हाइपर कॉन्जुगेशन हो जाएगी। अब जैसे ये वाला कार्बन है, इस पे हाइड्रोजन लगा हुआ है, इस पे भी हाइड्रोजन लगा हुआ है, दो हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ, तो यहाँ पे हाइपर कॉन्जुगेशन हो जाएगी, ठीक है। कहाँ पे हाइपर कॉन्जुगेशन बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, where it is not possible. Hyper conjugation हम लोगों ने पढ़ा था बच्चों, तो हाइपर कॉन्जुगेशन में हमने पढ़ा था ना कि जहाँ पे भी डबल बॉन्ड होता है उसके आसपास, उसके आसपास हाइपर कॉन्जुगेशन हो सकती है। तो उसके आसपास कहाँ पे हाइड्रोजन है और कहाँ पे नहीं है, ठीक है। एडजेसेंट कार्बन के, देखो यहाँ पे जो कार्बन है जहाँ डबल बॉन्ड लगा हुआ है, इसके आसपास तो कोई कार्बन ही नहीं है, कार्बन नहीं है तो इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन नहीं हो पाएगा, तो यही वाला आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। क्योंकि यहाँ पे जो डबल बॉन्ड लगा हुआ है ना, यहाँ पे जो डबल बॉन्ड लगा है इसके एक साइड जो कार्बन लगा है इस पे तीन हाइड्रोजन लगे हुए हैं, ठीक है, तीन हाइड्रोजन लगे हुए हैं अल्फा कार्बन पे, जो अल्फा कार्बन पे तीन हाइड्रोजन लगे हुए हैं तो इट इज़ क्वाइट पॉसिबल कि ये अपने इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करके इधर धक्का दे दें, ठीक है। That is very very important that you need to know.
अब आते हैं इस पे, decreasing order of stability of following alkenes. अब ये आपको मुझे बताना है, जो एल्कीन सबसे ज़्यादा स्टेबल रहेगा बच्चे, जो ज़्या-, सबसे ज़्यादा सिमेट्रिकल रहेगा वो सबसे ज़्यादा स्टेबल रहेगा। ये मैं बता देती हूँ, जो सबसे ज़्यादा सिमेट्रिकल रहेगा वो सबसे ज़्यादा स्टेबल रहेगा। जैसे यहाँ पे जब आप एल्कीन में डबल बॉन्ड तोड़ोगे, एक पे पॉजिटिव आएगा एक पे नेगेटिव आएगा, तो जिस पे पॉजिटिव आएगा उसके दो साइड से सपोर्टर हैं, तो ये ज़्यादा स्टेबल रहेगा। ये वाला डबल बॉन्ड तोड़ो, अगर यहाँ पे पॉजिटिव आएगा तो फिर से दो साइड से सपोर्टर, लेकिन इसकी साइड में सिर्फ एक ही सपोर्टर, जबकि यहाँ पे फिर से दो सपोर्टर। तो यहाँ पे आपको प्लस आई इफेक्ट दिमाग में लाना है कि जैसे ही बॉन्ड तोड़ोगे एक पे पॉजिटिव आएगा, मान लो दूसरे पे भी पॉजिटिव आ जाए, एक पे पॉजिटिव एक पे नेगेटिव आएगा ही आएगा, लेकिन किसी पे भी पॉजिटिव आ सकता है ना। तो जितने ज़्यादा प्लस आई वाले होंगे उतना ज़्यादा स्टेबल होगा। तो सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन होगा? फोर्थ वाला, उसके बाद थर्ड वाला, उसके बाद कौन सा स्टेबल होगा? उसके बाद होगा सेकंड वाला एंड देन फर्स्ट वाला, क्योंकि ये टूटेगा दोनों पे, अगर किसी पे भी पॉजिटिव आ गया तो दोनों साइड दो दो सी एच थ्री लगे हुए हैं। ये टूटेगा तो एक साइड दो सी एच थ्री है, एक साइड सिर्फ एक सी एच थ्री, ये टूटेगा तो दोनों साइड एक एक सी एच थ्री, और ये टूटेगा तो एक साइड कुछ नहीं, दूसरे साइड सी एच थ्री। तो इसलिए option V B will the right answer. Plus I effect दिमाग में लगाकर ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करना है, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तुमसे पूछा गया है एसिडिटी, कार्बोक्सिलिक एसिड की एसिडिटी बताओ कि कौन सबसे ज़्यादा होगी। हमने कार्बोक्सिलिक एसिड के चैप्टर में आपको क्लियरली बताया था कि प्लस आई इफेक्ट एसिडिटी को कम करता है, माइनस आई इफेक्ट एसिडिटी को बढ़ाता है। अगर आपको ये ट्रिक याद है तो आप ये क्वेश्चन बड़े आसानी से अटेम्प्ट कर लोगे, नहीं याद है तो जाके देखो वहाँ पे वो ट्रिक्स मैंने समझा रखी हैं कि किस तरीके से एसिडिटी निकालते हैं, और मैंने ये क्वेश्चन वहाँ पे भी करवा रखा है ऐसे, तो आपको वो भी ध्यान देना है। सबसे पहले यहाँ पे देखो दो फ्लोरीन लगा है, एक फ्लोरीन एक क्लोरीन, फ्लोरीन सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है और दो फ्लोरीन, वाह वाह बहुत ज़्यादा माइनस आई इफेक्ट, यानी एसिडिटी इसकी सबसे ज़्यादा है, फिर इसके बाद इसकी है, फिर इसके बाद इसकी है। मैम बिल्कुल सही बात। ऊपर देखिए एक सी एच थ्री लगा है, दो सी एच थ्री लगा है, तीन सी एच थ्री लगा है। प्लस आई वाला एसिडिटी कम कर देता है, तो जितना ज़्यादा लगा होगा उतनी कम एसिडिटी, जितना कम लगा होगा उतनी ज़्यादा एसिडिटी, मतलब दूसरा वाला भी सही है, पहला वा-, तीसरा वाला भी सही है। पहला वाला देखते हैं, तीन क्लोरीन, दो क्लोरीन, एक क्लोरीन, तो भैया जितना ज़्यादा माइनस आई उतना ज़्यादा एसिडिक, तो पहला वाला भी सही है, तो इसका मतलब तीनों के तीनों सही हैं। That is one two and three, तीनों के तीनों क्वेश्चंस बिल्कुल सही हैं, तीनों के तीनों ऑप्शन सही हैं। तो आपको क्या करना है कि इसमें करेक्ट ऑर्डर क्या है, तीनों के तीनों ऑर्डर बिल्कुल करेक्ट दिए हुए हैं। तीन क्लोराइड है ज़्यादा माइनस आई है, दो क्लोराइड है कम माइनस आई है, वन क्लोराइड बिल्कुल कम माइनस आई, तो सबसे ज़्यादा ये वाला बिल्कुल सही है। फिर यहाँ पे क्या है, तीन जहाँ लगा दोगे वहाँ इलेक्ट्रॉन इतना फेंकेगा कि इसकी एसिडिटी कम हो जाएगी, तो ये भी बिल्कुल सही दिया हुआ है। और फ्लोरीन जो माइनस आई है वो एसिडिटी बढ़ाता है। तो पूरे में ट्रिक क्या लगी, सिर्फ एक चीज़, plus I effect will decrease acidity, ठीक, minus I effect will increase acidity. अगर आपको ये याद है तो that is more than enough to crack the question, ठीक है, that is very very important that you need to know.
अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? आपसे बोला गया है कि इसमें से कौन सा नाइट्रोमीथेन का स्ट्रक्चर नहीं है। नाइट्रोमीथेन, मीथेन तो ठीक है, नाइट्रो क्या होता है? एन ओ टू होता है। देखो ये बिल्कुल सही है, एक नाइट्रोजन से एक ऑक्सीजन डबल बॉन्ड होता है, एक सिंगल बॉन्ड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है इसलिए नेगेटिव दिखाया गया है, नाइट्रोजन पॉजिटिव है तो पॉजिटिव दिखाया गया है, ये बिल्कुल बात सही है। ये भी वही सेम चीज़ है, बस उसको घुमा के लिख दिया है, तो ये और ये तो बिल्कुल सेम चीज़ है, ये भी बिल्कुल सेम चीज़ है, तीसरा भी बिल्कुल सेम चीज़ है। जब आप ऐसे करके डॉट बनाते हो ना, इसका मतलब होता है कि नाइट्रोजन ने अपने पूरे इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन की तरफ फेंक दिए। पहले के दोनों में भी तो यही दिखाया गया कि नाइट्रोजन पॉजिटिव हो गया, मतलब इलेक्ट्रॉन उसने कहाँ फेंक दिए, ऑक्सीजन की तरफ फेंक दिए। तो तीनों पहले स्ट्रक्चर्स बिल्कुल सेम है, लेकिन ये वाला गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा भैया? नाइट्रोजन किसी एक को इलेक्ट्रॉन फेंक सकता है, दूसरे के साथ तो वो डबल बॉन्ड स्टेबल ही बनाता ही है नाइट्रोजन में। और यहाँ पे क्या दिखा रहा है कि दोनों से डबल बॉन्ड, दोनों से डबल बॉन्ड तो हो नहीं सकता, इसलिए ये डी वाला स्ट्रक्चर गलत हो जाएगा। नाइट्रो का स्ट्रक्चर ऐसे होता है, एक से डबल बॉन्ड होता है, एक से कोवेलेंट बॉन्ड होता है। नाइट्रोजन जो है अपना पूरा इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन के ऊपर फेंक देता है, ठीक, लोन पेयर वाला, इसलिए ये बनता है नाइट्रो कंपाउंड। अब इस वाले बॉन्ड को जहाँ पे नाइट्रोजन अपने दोनों इलेक्ट्रॉन फेंक दे रहा है, इसमें आप नाइट्रोजन पे पॉजिटिव ऑक्सीजन पे नेगेटिव दिखा सकते हैं, क्योंकि इस बॉन्ड का मतलब ही यही होता है कि इसने इलेक्ट्रॉन फेंक दिए। तो पहले तीनों स्ट्रक्चर सेम चीज़ दिखा रहे हैं, लेकिन चौथा वाला गलत हो जाएगा, ठीक है। अब आपको नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? यहाँ पे देखो नाइट्रो ग्रुप है और ये ओ नाइट्रो ग्रुप है, तो ये कैसा है? ये बेटा कुछ नहीं है, ये कैसा है? ये फंक्शनल आइसोमर है। फंक्शनल क्यों? यहाँ पे नाइट्रो ग्रुप है, ये नाइट्रो के पहले ऑक्सीजन से अटैच हो रहा है कार्बन, ठीक है, तो ये नाइट्रो ग्रुप नहीं बचा, इसलिए किसका एग्जाम्पल आ जाएगा? ये फंक्शनल का एग्जाम्पल आ जाएगा। ये अलग फंक्शनल ग्रुप है एन ओ टू और ये ओ एन ओ अलग ग्रुप हो जाएगा, क्योंकि अटैक यहाँ पे ऑक्सीजन कर रहा है ना कि नाइट्रोजन। तो जब ग्रुप ही बदल गया तो डेफिनेट सी बात है ये फंक्शनल आइसोमेरिज्म का एग्जाम्पल हो जाएगा, ठीक है। टॉटोमेरिज्म का एग्जाम्पल ये हो नहीं सकता, मेटामेरिज्म इसमें है नहीं क्योंकि दोनों तरफ कार्बन बिल्कुल सेम है, और पोजिशनल ये इसको कह नहीं सकते क्योंकि दोनों तरफ एंड में लगा हुआ है, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? आपसे बोला गया है कि एक मॉलिक्यूलर कंपाउंड है जिसका फॉर्मूला ये है C four H ten O. आपसे बोला गया इसका मेटामर सेलेक्ट करो। मेटामर क्या होता है? मेटामर, मेटामर का मतलब होता है जिसके फंक्शनल ग्रुप के आसपास सिर्फ सी एच टू का फर्क हो। चार कार्बन वन टू थ्री फोर हैं, ये तो पूरा अल्कोहल बन गया, ये तो पूरा फंक्शनल आइसोमेरिज्म हो गया क्योंकि पहला वाला ईथर है, दूसरा वाला अल्कोहल है। अल्कोहल क्यों है? क्योंकि लास्ट में ओ एच लगा हुआ है। तो अल्कोहल और ईथर में क्या है? फंक्शनल ग्रुप डिफरेंट है ना, तो पहला और दूसरा तो हो नहीं सकता, गलत बात, ठीक है। दूसरा तीसरा भी नहीं हो सकता क्योंकि तीसरा भी ईथर है और पहला वाला अल्कोहल है, ये भी नहीं हो सकता।
पहला तीसरा बिल्कुल नहीं हो सकता। पहला वाला देखो, ग्रुप पहचानना सीखो। आर ओ आर का मतलब हो गया ईथर, तो मतलब ये वाला ईथर है, ये वाला ईथर है, ये वाला अल्कोहल है, ये वाला भी ईथर है और ये वाला भी अल्कोहल है। तो पहली बात, अल्को अल्कोहल जो दोनों हैं वहाँ पे पोजीशन का फ़र्क है। ये फर्स्ट कार्बन पे लगा है, ये आपके सेकंड कार्बन पे लगा है, तो पोजिशनल नहीं, हमसे मेटामर पूछा गया है। ठीक है, मेटामर कौन होगा? ईथर। ईथर में जब एक सी एच टू इधर का इधर मूव हो जाए, ये किस में हो रहा है? ये ऑप्शन सी में हो रहा है। यहाँ पे देखो, ये वाला सी एच टू उठ के बस इधर ही तो जा रहा है, इसीलिए तो दूसरा वाला तीसरा वाला बन रहा है। तो that is option C will be the right answer. ठीक है, आई होप आपको ये समझ में आया हो। अब कुछ क्वेश्चंस मैं आपको होमवर्क में दे देती हूँ ताकि ये समझ में आए कि आपको समझ में आया भी है कि नहीं आया है। मेटामर्स का बच्चों क्या मतलब होता है? मेटामर का मतलब होता है कि मान लो यहाँ पे C H three O C H two C H two C H three लिखा हुआ है, और ये क्या कर दूँ मैं, C H three C H two, मतलब ओ को उठा के एक कार्बन के बाद चिपका दूँ, C H two O C H two C H three. कोई किया कुछ नहीं है मैंने, फंक्शनल ग्रुप सेम है, बस बीच में एक सी एच टू को मैंने इधर उधर कर दिया है, फंक्शनल ग्रुप के आगे पीछे बस सी एच टू का चेंज कर दिया है, उसी को हम मेटामेरिज्म बोलते हैं। ठीक है, अब आपको ये मैच करना है कि कॉलम ए में जो चीज़ें हैं वो कौन सा आइसोमेरिज्म शो कर रही हैं। जहाँ पे आपको अल्कोहल और कुछ कीटोन जैसा दिखे तुरंत टॉटोमेरिज्म मार्क कर देना, तो सी का टू बिल्कुल फिक्स्ड है। ठीक है, और बाकी आपको पहचानने हैं। अगर, और देखो यहाँ पे ये एक अल्कोहल फिर से एंड पे लगा हुआ है और यही अल्कोहल यहाँ पे बीच में लगा हुआ है, तो ये क्या हो जाएगा, पोजीशन का फर्क आ रहा है, तो पोजिशनल आइसोमेरिज्म। मैंने आपको हिंट दे दी है, क्वेश्चन आपको खुद सॉल्व करना है। इसी तरीके से अगर कोई भी डाउट हो तो मैं फिर से कह रही हूँ, टेलीग्राम ग्रुप पे आप ज्वाइन हो जाओ, साथ में अगर आप चाहो तो आप इंस्टाग्राम पे Dr Tanya Singh के हैंडल से ज्वाइन हो जाओ, जहाँ पे आपको अपने सारे डाउट्स का सोल्यूशन मैं आपको वॉइस नोट के थ्रू दे दूंगी। एंड आई होप कि आप इतने अच्छे से पढ़ाई करो कि ये बीतता हुआ साल आपके लिए सेटिस्फैक्शन लेके आए नए साल में, कि हमने लास्ट ईयर लास्ट तक इतने बढ़िया से सेटिस्फैक्ट्री पढ़ाई की है कि आने साल की इतनी ज़्यादा खुशी और एक्साइटमेंट हो आपको कि आपका सिलेक्शन होने वाला है। Stay motivated, stay all the very best, thank you.